दोस्तों ये वीडियो जो है मुझे आप में से एक SLV फैमिली मेम्बर के द्वारा सेंड की गई। जब स्टार्टिंग में मैंने ये वीडियो देखी तो मुझे बड़ा सरप्राइजिंग लगा। एक कुछ जो बेसिकली गाय के जो बच्चे हैं वो आप लोगों को देखने को मिल रहा है, घर में आ रहे हैं और घर के फैमिली मेम्बर उनके साथ में बिल्कुल ऐसे ही रह रहे हैं जैसे कि एक नॉर्मल इंसान के साथ में रहते हैं। ठीक है, घर में जैसे आते हैं ना कि आराम से घर में आ रहे हैं। इवन कुछ ऐसे भी फुटेज थे जिसमें बेड पर बैठे हुए हैं, बेड पर बैठे हुए लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो देखने को मिली तो मुझे एकदम UPSC का सिलेबस याद आ गया। कैसे? आप लोगों ने देखा होगा UPSC के सिलेबस में एक टॉपिक है जिसमें मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट हम लोग बोलते हैं या ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट के नाम से आप लोग टॉपिक को जानते हैं। पर सोचो तो सही एक मिनट यार, एक साइड में हम लोग कॉन्फ्लिक्ट के बारे में बात कर रहे हैं और एक साइड में यहाँ पर ये वाली ज़िंदगी आप लोगों को जब देखने को मिलेगी तो आप लोग कितने बड़े सरप्राइज होगे एक तरीके से कि यार इस तरीके से भी मतलब चीज़ों को एंजॉय किया जा सकता है। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जब इंसान एक दूसरे के एरिया को छीनना स्टार्ट कर देता है, एक तरीके से ना सामने वाले के एरिया में घुसना स्टार्ट कर देता है और वहाँ पर एक दूसरे को काटने मारने पर आ जाता है, तब दिक्कतें होती है। वरना जो ये प्रकृति बनाई गई है ना, जो नेचर बनाया गया है, ये बनाया इस तरीके से गया है कि सब एक दूसरे के साथ में मिलजुल कर रह सकें और चीज़ों को एंजॉय करते हुए आगे बढ़ सकें। वरना जिन जिन जानवरों को हम लोगों ने डोमेस्टिकेट कर लिया यानी कि पाल लिया है, उन जानवरों के साथ तो हम लोग कंफर्टेबल फील करते हैं, पर लेकिन जिन जानवरों को हम लोग पाल नहीं पाए उन जानवरों से हम लोग डरते हैं। पर इसका मतलब ये नहीं है कि वो जानवर जो हैं वो एक तरीके से अपनी जगह गलत हैं कि वो हमको मार देते हैं, खा जाते हैं, काट देते हैं। ये हमारा नेचर है, वो अपने नेचर में रह रहे हैं, हम लोग अपने नेचर में रह रहे हैं। और रियलिटी में देखा जाए तो हम लोग उनकी एरिया में जाकर घुस रहे हैं, वहाँ पर कहीं बांध बना रहे हैं, कहीं पुल बना रहे हैं, कहीं बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बना रहे हैं, पर वो तो अपने इंजॉय कर रहे थे ना अपने पर्टिकुलर एरिया में। और सोचो इस तरीके से हर जगह आप लोग जैसे कंफर्टेबल जोन में हो, आप लोग अपने बेडरूम में बैठे हो और वहाँ पर कोई भेड़िया आकर बैठ जाए, कैसा लगेगा? तो वही वाली बातें हैं, आप लोग उनके बेडरूम में जाकर घुस गए हो। पर लेकिन अब सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है, एक बाउंड्री क्रिएट करनी पड़ेगी जिससे कि मिलजुल कर रह सकें। और यही नेचर भी बोलता है कि इंसानों को कहीं ना कहीं तो जाकर रुकना ही पड़ेगा। अभी कुछ दिनों पहले एक टॉपिक याद होगा, मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था कि ज़मीन पे से इतनी सारी जो प्रजातियां हैं वो खत्म हो चुकी हैं पिछले साठ सत्तर सालों में, 69% अंदाज़ा लगा रहे हो 69%, तो कंडीशन आप लोग समझ सकते हैं। तो मिलकर इस तरीके से रहना पड़ेगा आने वाले टाइम में और इनके साथ में हम लोग को लाइफ को एंजॉय करना पड़ेगा। मुझे पर्सनली यार इतनी प्यारी लगी है वीडियो, मतलब अंदर से ना मैं रियलिटी में देख कर नहीं एक खुशी होती है, प्यारी सी खुशी, वो एक वो वाली खुशी देखने को मिली। आप लोगों की क्या राय है जरूर बताना। और यार मैं थोड़ा सा और ज़्यादा कनेक्ट कर पाता हूँ यहाँ पर इन सब चीज़ों के साथ में, क्योंकि मैं जिस परिवार से निकल कर आया हूँ वहाँ पर ये सारी चीज़ें जो हैं आप लोगों को देखने को मिलेगा, बेसिकली पाली जाती हैं, यानी कि एक तरीके से हमारे परिवार का पार्ट होती हैं सारी चीज़ें। एक किसान परिवार के बारे में खासकर अगर मैं आप लोगों से बातें करूँ तो अगर आप लोग एक किसान फैमिली से आते हैं तो ये चीज़ें बहुत अच्छे से कनेक्ट कर पा रहे होंगे। पर मेरा मतलब समझाने का उनको भी है जो कभी इनके साथ में कनेक्ट नहीं हुई, सिटीज़ में रहते हैं, फ्लैट्स में रहते हैं, वो भी ये चीज़ें देखें तो इसको समझें। ओके,
How's the josh? How's the josh?
How's the जोश? How's the जोश? तो जोश हाई हुआ कि नहीं हुआ? जोश नहीं हाई हुआ तो टेंशन मत लेना, अभी करने वाला हूँ जोश हाई। हमारे एक और SLV फैमिली मेंबर का सिलेक्शन हो गया यहाँ पर हरियाणा जुडिशल सर्विस एग्जामिनेशन के अंदर में। ये जुडिशल ऑफिसर बन गए और रैंक देखो कितनी शानदार है, रैंक है 18। एक बच्चा कह रहा है कि सर इतने सारे SLV फैमिली मेंबर के सिलेक्शन कैसे हो रहे हैं? मतलब आप लोगों को ये लग रहा है ये अभी से सिलेक्शन होने स्टार्ट हो गए हैं। 2016 से मैं यूट्यूब के ऊपर पढ़ा रहा हूँ और 2016 से लेके अब तक का बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो 17 में जुड़े, कुछ 18 में जुड़े, कुछ 19 में जुड़े और वो कॉन्टिन्यूसली साथ में जुड़े हुए हैं और वो रेगुलरली पढ़ते हुए आ रहे हैं, तब जाकर यहाँ पर आकर जो है ये रिजल्ट ये सेंड कर पा रहे हैं। आप लोगों को ये लग रहा है कि एक दो दिन में ये रिजल्ट आने स्टार्ट हो गए हैं। ये एक लंबी जर्नी है जिसके बाद में यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो एंटायर जर्नी है जब इंसान लेकर चलता है तब जाकर यहाँ पर ये चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती है। अब यहाँ पर ही आप लोग देखो जो ऋतिज अरोरा जिनका भी यहाँ पर ये सिलेक्शन है, एटीन्थ रैंक लेकर आना, समझ रहे हैं आप लोग, अंडर 50 रैंक लेकर आना कितनी बड़ी बात होती है। इस तरीके की रैंक लेकर आने के लिए आप लोगों को एक प्रॉपर डिसिप्लिन में एक प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा, तब जाकर आप लोगों की ऐसी रैंक आएगी। और ये रेगुलरली आप लोग यहाँ पर देखते हैं, अपना जो डेली डिस्कशन आता है ये रेगुलरली उसको सुनते हैं, मतलब सुनते थे, आपका तो पता नहीं, पर हाँ रेगुलरली सुनने के बाद में रिजल्ट आप लोगों के सामने। ऐसे राइटिंग में इनको बहुत फायदा हुआ, इंग्लिश और हिंदी के जो पेपर थे खासकर लैंग्वेज के उसमें और इंटरव्यू प्रोसीजर में काफ़ी फायदा यहाँ पर देखने को मिला। और पूरे SLV फैमिली के साथ में ये आप लोग देखते हैं यार, ये सारी चीज़ें ना आप लोगों को ये लगता है कि ये सिलेक्शन हो रहे हैं, जो इंसान सेलेक्ट लेकर आ रहा है ना वो ऐसा नहीं कोई चांस से निकल के आ रहा है, वो आप लोगों के बीच में से ही है, वो भी यही चीज़ें सुन रहा है, वही चीज़ें कर रहा है जो आप लोग कर रहे हैं। बस फर्क क्या है, फर्क यह है कि वो ज़्यादा डिसिप्लिन में कर रहा है, वो रेगुलर तरीके से जो चीज़ें रिक्वायर्ड है वो उसको उस तरीके से कर रहा है। कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं जैसे कि वीडियो सुनी, आधी सुनी और आधी छोड़ दी, आप लोगों ने देखा होगा, आप लोग को तो पता नहीं देखा है नहीं देखा है, यूट्यूब की साइड से मेरे पास में पूरा एनालिसिस रहता है, तो लगभग एक घंटे की वीडियो जो है वो रेगुलरली लोगों के द्वारा देखी जाती है। आधे तो लास्ट वाला पोर्शन छोड़ के भाग जाते हैं, ठीक है, आधे स्टार्टिंग का स्किप कर देते हैं, वो सीधे लास्ट में जाकर देखते हैं। कई सारे ऐसे महानुभाव भी हैं, आधे मतलब मतलब अलग अलग पैटर्न में आप लोगों को देखने को मिलेगा। मुझे कैसे पता चलता है? मुझे पता चलता है एनालिसिस से, जो मेरे पास में एनालिसिस होता है। मुझे वो एनालिसिस देख के कई बार हंसी आती है, मैंने कहा ये करना क्या चाह रहे हैं, मतलब अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं। <laughs> मन को तसल्ली दे ली कि बैठ के वीडियो देख ली, बस काम पूरा हो गया। ऐसे रिजल्ट नहीं आने आया करते मेरे दोस्त। ऐसे कभी आप लोग यहाँ पर मेल लिखने के काबिल हो ही नहीं पाओगे कि हाँ सर को मेल करना है, हमारा सिलेक्शन होगा। तो ये चीज़ें अगर आप लोग करनी है तो अपने आप को एक डिसिप्लिन में लेकर आओ। अगर कोई काम छूट गया है तो वो आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आप लोगों को कंप्लीट करना है। आप लोगों ने देखा होगा कई सारे ऐसे भी आर्टिकल हैं जो आठ आठ दस दस दिन पुराने आर्टिकल हैं, मैंने सारी चीज़ें जो हैं वो पैटर्न में लगा के रखी हुई हैं कि अच्छा ये आर्टिकल उस दिन कवर कर लूँगा, उस दिन कवर कर लूँगा। तो कई सारे ऐसे आर्टिकल हैं जो छूट जाते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो मैंने छोड़ दिए हैं, नहीं, अगर वो इंपॉर्टेंट होगा तो मैं आगे कवर करूँगा। या फिर कुछ आर्टिकल ऐसे होते हैं जो मुझे लगता है अब आ रहे हैं फिर रिपीट होके आ जाएंगे, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अब छोड़ दिया, अभी टाइम नहीं है, आगे जब वो ढंग से आएगा तब कवर कर लूँ। क्योंकि न्यूज़पेपर एक ऐसा प्रोसीजर है जिसमें चीज़ें रिपीट होती रहती हैं और हजारों बार रिपीट होती हैं। आप लोग छः महीने तसल्ली में पढ़ोगे ना, आप लोगों को खुद को न्यूज़ रिपीट होती हुई नजर आने लगेगी, क्योंकि वही चीज़ें चलती रहती हैं। एक रिपोर्ट आई है, अब वो रिपोर्ट फिर रिपीट हो गया आ रही है पिछले मतलब छः सात महीनों में। कोई एक्सरसाइज हो रही है अगले साल फिर से वो एक्सरसाइज हो रही है, कोई मीटिंग हो रही है अगले साल फिर से वो मीटिंग हो रही है, ठीक है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती है। पर ये सारी चीज़ें आप लोग कैसे सीखोगे, एक पर्टिकुलर प्रोसीजर में आप लोग आकर ये सीखोगे, क्योंकि जैसा कंपटीशन है ना, आप लोगों को पूरी जर्नी आप लोगों को एंजॉय करनी पड़ेगी। और SLV फैमिली का पार्ट बनकर मोटिवेशन तो आप लोगों को मिलता ही रहता है। फिर सोचो एक मिनट के लिए, जब न्यूज़पेपर में आप लोगों का नाम छपता है तो कैसा लगेगा। आप लोग देखो न्यूज़पेपर में यहाँ पर नाम आ रहा है, फोटो आ रही है, लोग आप लोगों के घरों पर आकर एक तरीके से बातें कर रहे हैं कि हाँ यार सिलेक्शन हो गया है, मतलब घर पे मिठाइयाँ आ रही हैं, घर वाले भी सारे खुश हैं, वाह यार क्या फोड़ दिया बच्चे ने, ठीक है। तो ये समझो आप लोग, तो रोजाना लगकर आप लोगों को काम करना पड़ेगा। ये काफ़ी अच्छी लाइन लगी मुझे, इनके द्वारा ये सारी कटिंग जो है न्यूज़पेपर की मुझे सेंड की गई है, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। अपना पिक इनकी इनके द्वारा अपनी पिक भी सेंड की गई है, तो आप लोग देख भी सकते हैं कि हाँ SLV फैमिली मेम्बर है। इसी के साथ में यहाँ पर 10 से 12 घंटे पढ़ाई, टीवी मोबाइल का इस्तेमाल बंद, मतलब कि अपना लेक्चर देखा इसके बाद में मोबाइल साइड में रख दिया, मतलब इतना जरूरी है बस उतना ही करना है, तभी जाकर इंसान जो है वो इस लेवल पर पहुंच पाता है। अगर आप लोग ये लगा हुआ है कि यार वीडियो खत्म होने के बाद में <clears throat> शॉर्ट्स पे लग गए, शॉर्ट्स खत्म हो गई तो इंस्टाग्राम पे रील पे पहुंच गए, तो ये रील ना आप लोगों की रेल बना देगी जिंदगी की और आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा। तो रियलिटी में अगर रिजल्ट चाहते हैं, इस तरीके का रिजल्ट चाहते हैं, तो यार इतना तो कम से कम आप लोगों को अपने ऊपर कंट्रोल होना चाहिए ना। अगर ये कंट्रोल ही नहीं हो पा रहा अपने आप पे, तो मुझे लगता भी नहीं है कि वो इंसान जो है ऑफिसर बनने लायक है, वो उस पोस्ट के लायक है ही नहीं है जो अपने ऊपर इतना छोटा सा कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। टू बी सॉरी, ये फ्रैंकली बोल रहा हूँ, क्योंकि ये सारी चीज़ें आप लोगों को अपने अंदर डेवलप करनी पड़ेगी वहां जाने से पहले। अगर आप लोगों को लग रहा है कि वहां जाने के बाद में ये डेवलप होंगी, तो यार ये सिलेक्शन नहीं है आप लोगों के लिए, रियलिटी में बोल रहा हूँ। अभी फील तो करो, आप लोगों के नाम के सामने जो ऑफिसर्स लिखा है, जितने बच्चे यहाँ पर आंसर दे रहे हैं वो अपने नाम के सामने ऑफिसर्स लिख रहे हैं। उसका बेसिक पर्पज क्या पता है क्या है कि उसका बेसिक पर्पज मेरा यह है कि आप लोग अभी से फील करना स्टार्ट करो कि हाँ आप लोग ऑफिसर हो। ऐसा फील करोगे, ऐसा सोचोगे तो उस लेवल को आप लोग अंडरस्टैंड कर पाओगे, और उस लेवल को आप लोग अंडरस्टैंड कर पाओगे तो अपने टाइम को भी उसी तरीके से यूटिलाइज कर पाओगे कि यार कल को चलकर इस पोस्ट पर हमको बैठना है तो हम लोग उस टाइम पर अपने टाइम को कैसे यूटिलाइज करेंगे। अगर अभी वेलापंथी में जिंदगी चल रही है तो वहां पर कैसे मैनेज करोगे, छोड़कर भाग जाओगे यार ये जिंदगी मुझे चाहिए नहीं थी।
बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो army ज्वाइन करते हैं छोड़ के भाग चले जाते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग आप लोगों को देखने को मिलेंगे UPSC के थ्रू सेलेक्ट होने के बाद में IAS की पोस्ट, आईपीएस, आईआरएस ये जॉब छोड़ के आते हैं क्योंकि उनको पसती नहीं है वो, उनका उनका जिंदगी जीने का तरीका कुछ और है, वहां पर कंप्लीटली कुछ और दिख रहा है, उन्होंने सोचा कुछ और था, वहां पर कंप्लीटली कुछ और दिख रहा है। तो इसीलिए जिस पोस्ट पर जाना चाहते हैं कोशिश करो फील करने की आप लोग उस पोस्ट पर पहुंच चुके हो ऑलरेडी, और उस इन्वायरमेंट में अपना दिमाग रखते हुए सोचो। नीरज चोपड़ा के द्वारा जब गोल्ड जीता गया ना, आप लोग इंटरव्यू सुनना ढंग से, उस बंदे के द्वारा क्या बोला गया कि मैं कानों में सुन रहा था कि हमारा राष्ट्रगान बज रहा है और मैं पहले नंबर पोजीशन पर बैठा हूं, खड़ा हूं। मतलब राष्ट्रगान सुनने का मतलब ये है कि तुम्हारी रैंक फर्स्ट आ चुकी है, समझ रहे हो आप लोग यहाँ पर। तो ये कब होता है? ये तब होता है जब आप लोग वो चीज फील करने स्टार्ट कर देते हो। अपने मम्मी पापा का चेहरा देखकर आप लोगों को लगता है कि यार वो कितनी मेहनत कर रहा है, आप लोगों को थोड़ी सी मेहनत कर लेनी चाहिए। अगर आप लोग के अंदर इन चीज़ों को लेकर फीलिंग नहीं आ रही है, आप लोग इतनी मेहनत करने के लिए तैयार ही नहीं हो रहे हो, तो यार ये तो ना फिर वो नहीं है, वही है एक तरीके से एक चिल्ली वाले सपने देख रहे हो कि एक मुर्गी आएगी उसमें से अंडे, एक मुर्गी आएगी उसके अंडे होंगे, उस अंडे में से बच्चे निकलेंगे, बच्चे निकलेंगे तो और मुर्गी होगी, और अंडे होंगे और बच्चे होंगे, और फिर बहुत बड़ा एक मेरा व्यापार जुड़ जाएगा, फिर मैं विदेशों में और पता नहीं कहाँ का ये सारे अंडे मुर्गी सप्लाई करूंगा, मैं बहुत अमीर आदमी बन जाऊंगा। सपने सपने में बैठा बैठा एक अंडा था वही फोड़ दिया, ठीक है। वही काम कर रहे हो बहुत सारे लोग कि हाँ तसल्ली दे रहे हो बस अपने दिमाग को और दिल को, और चीज़ें चली जा रही हैं। उसमें से थोड़ा सा बाहर निकलो और रियलिटी में देखो कि ज़िंदगी ये है, जो लगा हुआ है उसका रिजल्ट भी आ रहा है। पिछले कुछ दिनों से जब से रिजल्ट आ रहे हैं, उड़ीसा पीसीएस का रिजल्ट आया, फिर UPSC का अर्णव का रिजल्ट देखने को मिला, फिर अर्णव का रिजल्ट आया जो भी मैंने आप लोगों से शेयर किया था, जो कि सिक्सटीन्थ रैंक निकल कर आई, अभी यहाँ पर एटीन्थ रैंक निकल कर आ रही है। उड़ीसा पीसीएस के भी और भी कई सारे मेरे पास में मेल पड़े हुए हैं। मैं चाहता तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को एक दिन में दिखा सकता था, पर लेकिन मैं एक एक कर कर आप लोगों को इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आप लोगों के अंदर मोटिवेशन बना रहे, वरना अभी भी कई सारे मेल जो है वो पेंडिंग में पड़े हुए हैं। राजस्थान पीसीएस का भी मेल पड़ा हुआ है एक पर्टिकुलर बंदे का, उनका नंबर भी पड़ा हुआ है, मुझे टाइम नहीं लग रहा है, उन्होंने नंबर दे रखा है और वो कह रहे हैं कि सर एक बार बात करना, ठीक है। तो कईयों से इस तरीके से आप लोग देखते हैं। तो ये सारी चीज़ें यार आप लोग भी कर पाओगे, पर अपने आप को डिसिप्लिन में तो लेकर आओ। आप लोगों को मोटिवेट करने के लिए डेली मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि आप लोग भी ये कर सकते हैं। ये कोई ऐसे नहीं है कि चांद से आया है, मंगल से आए हैं, इलोन मस्क इनको बैठा के धरती पर लेकर आया है। आपके बीच में से ये जो आज जो वीडियो आप सुन रहे हैं वही वीडियो सुन रहे हैं, ये सारी चीजें वही हैं जो आप लोग फॉलो कर रहे हैं। इनको कोई अलग से घुट्टे नहीं दे रहा हूं मैं, यही ग्रुप ज्वाइन कर रखे हैं। आंसर राइटिंग के आप लोग देखोगे यहाँ पर ये जो बच्चे आंसर दे रहे हैं इन्हीं में से रिजल्ट निकल के आएगा कल को, जो यहाँ पर रिजल्ट आएगा, जो ये क्वेश्चन ये लिख रहे हैं इनका रिजल्ट आएगा, जो रेगुलर वहां पर जाकर आंसर लिख रहे हैं उसका रिजल्ट आएगा कि जिसने एक भी दिन लिखने की कोशिश नहीं की है उसको ये लगता है कि बस मैं सपने में बैठ के लिख लूंगा। बहुत सारे बच्चे रेगुलर आंसर लिख रहे हैं, नाम तक याद हो गए यार कईयों के तो मुझे, जो बच्चों के आंसर देखता हूं मैं, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में इतने सारे आंसर आते हैं डेली का, उनके नाम मुझे याद हो गए हैं कि जो रेगुलर यहाँ पर आंसर दे रहे हैं, और उन रिजल्ट देखना उन्हीं में से आप लोगों को देखने को मिलेगा फ्यूचर में। मैं लिख के दे रहा हूं, जो रेगुलर डिटेल में लगकर यहाँ पर आंसर दे रहे हैं ना, आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर लिख लो, जो रेगुलर यहाँ पर लगे हुए हैं एक भी दिन मिस नहीं कर रहे हैं ना, उनका रिजल्ट निकले तो मुझे बता देना आप लोग, ये आप लोगों को सोचना पड़ेगा, ठीक है।
और बाकी सारे त्यौहार आ रहे हैं, अच्छे से एंजॉय करना, कोई भी कमी नहीं होनी चाहिए, पर लेकिन कोशिश ये करना कि अपना पहले स्टडी कंप्लीट कर लेना। मॉर्निंग में ही कोई सेलिब्रेट करने नहीं बैठ जाता है, यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा सा टाइम निकालना पड़ेगा। लड़कियों को थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है क्योंकि उनके घर का काम, घर के काम में हाथ बटाना होता है, पर लड़कों के लिए ये मेन प्रॉब्लम नहीं रहती है, ठीक है। पर लेकिन अगर टाइम निकालना ही है तो टाइम आप लोग निकाल सकते हो, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, ये मैं जरूर बोलूँगा आप लोगों को। तो happy Dhanteras to all of you और happy Deepawali to all of you. अच्छे से एंजॉय करो। मेरी जो पर्टिकुलर वीडियो है वो रेगुलर आएंगी आप लोगों के इस चैनल पर। आप लोगों को डिसाइड करना है कि आप लोगों को स्किप करनी है या फिर आप लोगों को देखना है, वो आप लोग डिसाइड करिए। अगर आप लोगों को लग रहा है कि जरूरी है और देखनी है तो आप लोग उसको देखिएगा। अगर लग रहा है कि नहीं, काम चल रहा है, ज़िंदगी ठीक चल रही है, मजे कर लेते हैं, पहले वीडियो तो आती रहेंगे, तो फिर आप लोग अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। तो ये थी कुछ बातें, I hope कि आप लोग इसको समझोगे और ज़िंदगी में इंप्लीमेंट करोगे। आंसर जरूर दिया करो और दिन कैसा रहा जरूर बताना, कौन कौन टाइम पर उठ गया था जो डिसाइड किया था, और एक बार रुक के सोचो कि आज का शेड्यूल क्या है, क्या वही शेड्यूल है जो आप लोगों ने बना के सोया था उसी टाइम पर उठ गए हो, और कल का कितना फॉलो कर लिया है, ये जरूर देखना। रिकॉल किया करो एक बार, रिकॉल नहीं करोगे तो आप लोगों को पता ही नहीं चलेगा आप लोगों की गड्डी किस डायरेक्शन में जा रही है। जब रिकॉल करोगे तो तब पता चलेगा। सोने उठने का टाइम फिक्स होना चाहिए, अभी नहीं करोगे तो आगे सर्दियां आ रही हैं, वैसे भी नहीं करने देंगी। ये सारी चीज़ें रेगुलर इसलिए बोल रहा हूँ, अभी चीज़ों को सुधार लो ताकि आगे चल के दिक्कत ना हो। जैसे जैसे एग्जाम पास में आएगा पैर फूलने लगेंगे और पैरों के नीचे से जमीन खिसकने लगेगी कि लग रहा है आपकी बार भी नहीं होगा। उस कंडीशन में आने से पहले आप लोग ये चीज़ें सुधार लो। I hope कि समझ रहे होंगे बातें और आप लोग अच्छे से इंप्लीमेंट करोगे। ओके, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ मुझे लगी यहाँ पर, जो कि आप लोगों को भी थोड़ा सा मोटिवेट फील करेगी अंदर से जब आप लोग इसके बारे में जानेंगे। रसियन रामलीला, यानी कि रसिया के जो लोग हैं यहाँ पर, वो आप लोगों को रामलीला दिखाते हुए नजर आएंगे अयोध्या में, जहाँ पर श्री राम जी का जो मंदिर है वो बनाया जा रहा है एक तरीके से अभी नया, तो उसके पर्टिकुलर एक तरीके से सेलिब्रेशन में यहाँ पर, और ये एक्सपेक्टेशन लगाया जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi जो हैं वो भी वहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे। आप लोग खुद देखो, हम लोग अपनी खुद की कल्चर यहाँ पर नहीं समझ पा रहे हैं और बाहर के लोग आज की डेट में एक शानदार तरीके से, मतलब एक तरीके से आप लोग समझ सकते हैं कि वो उस चीज़ में इतना लीन हो गए हैं कि वो बिल्कुल ऐसी परफॉर्मेंस दे रहे हैं जैसे कि बिल्कुल ऐसा लगता है कि वो यहीं के रहने वाले हैं। ऐसे ही इंडोनेशिया के अंदर आप लोग जाओगे तो इंडोनेशिया के अंदर आप लोगों को इसी पैटर्न में आप लोगों को चीज़ देखने को मिलेगी, रामायण महाभारत। वो अपना पूर्वज मानते हैं यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर इनको, और उसको अपनी कल्चर का पार्ट बनाकर वो बोलते हैं कि कल्चर अलग चीज़ है और रिलीजन अलग चीज़ है, कल्चर और रिलीजन को इंटरमिक्स नहीं करना है। तो ये ऐसी बात इंडोनेशिया के लोग बोलते हैं, और ये सेम बात जो है अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा भी बोली गई थी एक बार कि इस तरीके से आप लोग चीज़ों को समझ सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने है, तो ये पर्टिकुलर परफॉर्मेंस आप लोगों को देखने को मिलेगी। टीवी पर भी आप लोगों को अच्छी सी चीज़ें नजर आएंगी।
देखना जरूर और कुछ सीखने की कोशिश करना कि किस तरीके से आप लोग अगर देखो देखो अगर कोई बाहर का इंसान है जो लैंग्वेज भी हमारे वाली नहीं जानते हैं और वो पर्टिकुलर रामायण एक तरीके से परफॉर्म कर रहा है तो कितनी मेहनत उस इंसान ने की होगी, तो वो चीज़ें एक बार फील करने की कोशिश आप लोग यहाँ पर करना, तो उससे आप लोग समझ पाओगे कि कोई भी काम आप लोग कर सकते हो। आप लोगों को थोड़ा सा हिम्मत जतानी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी। जिनको लगता है इंग्लिश नहीं सीख पा रहे हैं, रशियन लोग आकर यहाँ पर हिंदी सीखकर हमारा बेसिकली एक पर्टिकुलर कल्चर को परफॉर्म कर रहे हैं और आप लोग है कि आप लोगों को लग रहा है कि आप लोग ये नहीं सीख पा रहे हैं, तो फोकस करो यार, थोड़ा सा टाइम दो, सारी चीज़ सीखने को मिलती है, ठीक है। तो कल को पूछेगी किस कंट्री के द्वारा यहाँ पर अयोध्या के अंदर में ये पर्टिकुलर परफॉर्मेंस दी गई थी, तो रशियन लोग हैं जिनके द्वारा यहाँ पर अयोध्या के अंदर में रामायण परफॉर्म की गई थी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट जो है काफी ज्यादा न्यूज में है और इस इंसान का करियर जो है वो खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। इस इंसान का नाम आप लोगों को बताना है और न्यूज़ जो है वो इतनी तो इंपॉर्टेंट नहीं है, पर हाँ हल्का सा पता होना चाहिए कि इंपॉर्टेंट जो इंसान जो है न्यूज़ में है और रीज़न क्या है वो आप लोगों को बताऊंगा। अगर आप लोगों को पता है तो आप लोग बताइए, देखता हूँ कौन कौन सी आंसर देता है। ये ऐसी चीज़ें हैं जो आप लोगों को हल्का सा पता होना चाहिए दुनियादारी में क्या चल रहा है। घुसना नहीं है, इनके ऊपर स्टडी नहीं करनी है कि बिल्कुल इसके बारे में ऊपर नीचे सारी बातें जान लो, बस इतना पता रखना है कि चल क्या रहा है, इतना एटलीस्ट आप लोगों को आइडिया होना चाहिए कि आसपास की दुनिया में क्या हो रहा है, ठीक है। तो वो बोलना चाहूंगा मैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, शानदार आर्टिकल है, दुनिया भर के एडिटोरियल अलग अलग न्यूज़पेपर में पता नहीं कब से इसके ऊपर लिखे जा रहे हैं। जब से यहाँ पर बात की जा रही है हमारे देश के अंदर में यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में। यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब आप लोग क्या समझते हैं, यानी कि सिविल मैटर पर सब लोग जो हैं वो एक जैसा बेसिकली यहाँ पर रिएक्शन दे, एक जैसे एक तरीके से यहाँ पर चीज़ों को परफॉर्म करते हुए नजर आए। जैसे कि जब कहीं आप लोग रास्ते में जा रहे होते हो तो वहां पर रेड लाइट आती है कि आप लोगों को रुक जाना है रेड लाइट पर आकर। क्या वहां पर ऐसा रहता है कि हिंदू नहीं रुकेगा मुस्लिम रुक जाएगा, या मुस्लिम रुकेगा मुस्लिम नहीं रुकेगा हिंदू रुक जाएगा, ऐसा कुछ रहता है क्या? वो हिंदू मुस्लिम से ऊपर उठकर होती है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कोई नहीं होता है वहां पर। वहां पर बस एक इंसान रहता है और उस इंसान को रुकना होता है क्योंकि रेड लाइट है वहां पर, ये अगर नहीं रुकेगा तो एक्सीडेंट हो जाना है। सेम पैटर्न अगर आप लोगों को बोलूं कि आप लोगों को टैक्स अपना जो है वो देना है, आईटीआर आप लोगों को फाइल कर रहे हैं, वहां पर ऐसा रहता है कि हिंदू आईटीआर कम फाइल करेगा मुस्लिम ज्यादा फाइल करेगा, जैसा आप लोगों ने देखा होगा अक्सर जो है मेडवल टाइम पे देखने को मिलता था, ठीक है, कि जजिया कर लगा दिया, वो सब चीज़ें कर दी। तो यह आज की डेट में तो ऐसा नहीं है, यूनिफॉर्म है ये चीज़ें। अगर कोई इंसान ये हरकतें कर रहा है तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक तरीके से उसको ये वाला टैक्स पे करना है। अगर कोई ऐसी पेनल्टी लगी है तो हिंदू मुस्लिम वाली सिख ईसाई वाली कोई बातें नहीं है, वो सबको पे करनी पड़ेगी, ठीक है। वो चीज़ें आप लोग समझ सकते हैं। तो ये क्या है, ये एक तरीके से यूनिफॉर्म सिविल कोड ही है एक तरीके से जो हम लोग फॉलो कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि हम लोग यूनिफॉर्म सिविल कोड फॉलो नहीं कर रहे हैं, कुछ ऐसी चीज़ें जो हम लोग फॉलो कर रहे हैं, पर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम लोग फॉलो नहीं कर रहे हैं, उनके ऊपर काम करने की बात की जाती है बार बार। जैसे अगर एक हिंदू महिला शादी करती है और एक मुस्लिम महिला शादी करती है और यहाँ पर अगर कोई के क्रिश्चियन महिला शादी करती है, तो जब इनके डाइवोर्स होते हैं, इनको सबको जो फायदे मिलने चाहिए एक तरीके से अपनी ज़िंदगी को व्यतीत करने के लिए, वो फायदे अलग अलग मिलते हैं। तो यहाँ पर डिफरेंस क्रिएट हो जाता है कि एक हिंदू महिला को अलग फायदा मिल रहा है, एक मुस्लिम महिला को अलग फायदा मिल रहा है, तो क्या दोनों महिला जो हैं वो एक तरीके के फायदे जो हैं उनको नहीं मिलने चाहिए? अगर हस्बैंड छोड़कर चला जाता है तो उनको अपनी ज़िंदगी कैसे लेकर चलनी है, वो यहाँ पर उनको नहीं मिलना चाहिए। तो इसके ऊपर यहाँ पर बात की जाती है कि कहीं ना कहीं इन चीज़ों को भी हम लोग को यूनिफॉर्म करना चाहिए। पर शादी जो है, विवाह जो है, ये एक कल्चर का पार्ट माना जाता है और हर एक इंसान जो है अपने रिलीजन में उसको अलग अलग तरीके से परफॉर्म करता है और उसके लिए वहां पर कुछ ना कुछ एक पैटर्न आप लोगों को देखने को मिलेगा जो सबका अलग अलग है। तो उस पैटर्न को ध्यान में रखते हुए जब भी हम लोग बात करते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में तो दिक्कतें निकल कर आती है। और ये आज से नहीं है, जब हमारे संविधान निर्माता संविधान बना रहे थे तो उन्होंने ये पर्टिकुलर मुद्दा जो है एक आर्टिकल के अंदर में डाल दिया और वो है आर्टिकल पार्ट फोर के अंदर में, जिसको आप लोग DPSP directive principle of state policy बोलते हैं। उसमें उनके द्वारा एक आर्टिकल रखा गया और आर्टिकल है 44, याद रखिएगा फोर is equal to four यानी कि यूनिफॉर्म। तो इस तरीके से आप लोग याद रखना, यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है वो अनुच्छेद आर्टिकल 44 के अंदर आप लोगों को देखने को मिलता है यहाँ पर। और ये ऑलरेडी हमारे संविधान निर्माता वो जान रहे थे कि ये जरूरी है, तो इसलिए इसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो हमारी कंट्री में जो ministry of law and justice है वो यहाँ पर अभी सुप्रीम कोर्ट के पास में जाकर वहां पर एक तरीके से एफिडेविट फाइल कर रही है इसको लेकर कि अलग अलग रिलीजन के लोग हैं हमारे यहाँ पर, ठीक है, तो हम लोग यूनिफॉर्म सिविल कोड को किस तरीके से इंप्लीमेंट करें। तो बार बार यहाँ पर जो है चीजें आकर रुक जाती हैं। कई सारी पीआईएल जाती हैं, पीआईएल मतलब पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। जो पीआईएल्स जाती हैं वो यहाँ पर ये बोलती हैं कि यहाँ पर कहीं ना कहीं हम लोग को यूनिफॉर्म सिविल कोड लेकर आना चाहिए। जो जो भी डिफरेंस है यहाँ पर डाइवोर्स को लेकर हमारे सिटीजन को इक्वल यहाँ पर चीजें मिलनी चाहिए। अगर किसी का डाइवोर्स हो गया है, उसके बच्चे हैं यहाँ पर, मान लीजिए डाइवोर्स हो गया, उन बच्चों को किस तरीके से देखना है वो भी यूनिफॉर्म नहीं है। बच्चों को अडेप्ट कैसे करना है, बच्चों को गार्जियनशिप कैसे मिलनी है, किसी बच्चे को अगर अडेप्ट किया जा रहा है, गोद लिया जा रहा है, तो उसमें भी एक यूनिफॉर्मिटी आप लोगों को देखने को नहीं मिलती है, उसमें भी दिक्कतें निकल कर नजर आती है। तो ये ऐसी चीजें हैं जिसके ऊपर हम लोगों को काम करना चाहिए। ये मैटर जो है ये कैसा है, ये मैटर है पॉलिसी का, यानी कि गवर्नमेंट को इसके ऊपर पॉलिसी बनानी चाहिए कि हाँ कोई ऐसा सिस्टम यहाँ पर होना चाहिए ताकि, क्योंकि गवर्नमेंट कौन है, वो लोगों के रिप्रेजेंटेटिव है, तो उनको डिसाइड करना पड़ेगा, ठीक है। पर लेकिन गवर्नमेंट अक्सर क्या करती है, ऐसे मैटर जिनमें उनको लगता है कि यार लोग जो है हमसे गुस्सा हो सकते हैं, वो कोर्ट के पाले में गेंद फेंक देते हैं, कोर्ट को बोल देते हैं कि आप लोग डिसाइड कर दो। आप लोग देखते हैं जो यहाँ पर अयोध्या जो बाबरी मस्जिद वाला ये इतना लंबा इशू चला, बाद में आकर ये कोर्ट ने सुलझाया। ट्रिपल तलाक वाला जो इशू चला, बाद में आके कोर्ट ने यहाँ पर काम किया। तो गवर्नमेंट सेफ प्ले करने की कोशिश करती है यहाँ पर, कोई भी गवर्नमेंट क्यों ना, उसको ये लगता है कि क्यों अपना वोट बैंक खराब किया, क्योंकि उनकी पूरी दुनिया जो है वो वोट बैंक के इर्द गिर्द घूमती है, और वो सच्चाई भी है। आप लोगों ने देखा होगा जब यहाँ पर जिन जिन लोगों ने कुछ चेंज करने की कोशिश की है वो हमेशा मुंह की खाकर बैठे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं कुछ चीज़ों के साथ में बहुत ज़्यादा इमोशनली कनेक्ट रहते हैं, तो इसकी वजह से कई सारे ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं, उनको कानून बनाते हुए डर लगता है। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। जबकि यहाँ पर लॉ मिनिस्ट्री के द्वारा रिक्वेस्ट की गई लॉ कमीशन से कि इस इशू को यहाँ पर एग्जामाइन करे, और लॉ कमीशन भी यहाँ पर बात करता है। 21वां लॉ कमीशन यहाँ पर बोल रहा था कि किस तरीके से आप लोग जो रिफॉर्म और फैमिली लॉ यहाँ पर इसके द्वारा जब लाया गया, reform of the family law subsequently जब यहाँ पर 2018 में इनके द्वारा प्रेजेंट किया गया, तो उनके द्वारा <clears throat> सॉरी क्या हो गया था <laughs> उनके द्वारा भी यहाँ पर ये चीज़ देखने को मिली। और इवन वो तो चलो अभी की बात कर रहे हैं, आप लोग खुद देख लीजिए यहाँ पर पार्ट 4 में आप लोगों को देखने को मिलेगा, खुद हमारे देश में संविधान के अंदर संविधान निर्माताओं ने बोला यहाँ पर कि यूनिफॉर्म सिविल कोड हम लोग को लेकर आना है। पर लेकिन कई सारे कंट्रोवर्शियल केस यहाँ पर चलते हुए आ रहे नहीं है, पुराने टाइम से आ रहे हैं। 1952 का केस देखने को मिल रहा है, बॉम्बे वाला, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर लिली थॉमस वाला है, ये आप लोगों को 2000 का, ठीक है। इसी के साथ में एस आर बोम्मई वाला केस है। तो दुनिया भर के केस हैं आप लोगों के सामने यहाँ पर, ये जो आप लोगों को टाइम टू टाइम देखने को मिल रहे हैं, जिनमें कई सारे कॉन्ट्रोवर्शियल इशू निकल कर आते हैं। तो देखिए नीड तो है, परफॉर्म तो है कि यूनिफॉर्म होना चाहिए, चाहे इंसान हिंदू का हो चाहे मुसलमान का हो, है तो इंसान ही ना। अगर हिंदू की जो महिला है उनको फायदे मिल रहे हैं, मुस्लिम को नहीं मिल रहे हैं, तो फिर वो अपना जिंदगी कैसे व्यतीत करेगी। और कई सारी मुस्लिम महिलाएं इस मुद्दे को उठाने के लिए कोर्ट के अंदर पहुंची है। तो सबसे पहले तो हम लोग को यहाँ पर सेक्युलरिज्म के ऊपर फोकस देना चाहिए। यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब ये है कि रिलीजन से थोड़ा सा ऊपर उठ जाएं और इंसान के बारे में सोचे कि वो इंसान क्या चाहता है, उसकी जिंदगी कैसी होनी चाहिए। तो ये जरूरी है यहाँ पर, इसीलिए बोला गया कि सेक्युलरिज्म प्रमोट हो गया यहाँ पर, कि फोकस दिया जाएगा और ज़्यादा। इसी के साथ में यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा रिलीजन से थोड़ा सा ऊपर उठकर, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरीके से सबको सेम ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, जेंडर जस्टिस भी रहेगा, अगर अलग-अलग एक तरीके से रिलीजन की महिला है उनको सेम मिल रहा है। और एक सिंप्लीफाइड लॉ आप लोगों को देखने को मिलेगा, कानून जो कि इसके ऊपर काम करता हुआ यहाँ पर नजर आएगा। तो ये सारी आवश्यकताएं हैं और आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है, आप लोगों ने ये भी सुना है। तो अगर आवश्यकता ही हमारी नहीं रहेगी तो फिर आविष्कार नहीं होगा। ये सारी चीज़ डिस्कस भी मैं इसीलिए कर रहा हूँ क्योंकि इनके ऊपर बार टाइम टू टाइम यहाँ पर बातें की जा रही हैं। पर लेकिन आप लोगों को पता है हर एक रिलीजन में कुछ लीडर होते हैं और वो लीडर जो हैं वो कहीं ना कहीं आप लोगों को पता है जम्मू एंड कश्मीर में बहुत सारी प्रॉब्लम इसलिए भी देखने को मिली थी क्योंकि जैसे पाकिस्तान वाला इशू है, पाकिस्तान में लीडर जो है वो बार बार INDIA का नाम क्यों लेते हैं आप लोगों को पता है, इसलिए लेते हैं क्योंकि उनके पास में इसके अलावा कोई काम ही नहीं है अपनी इज्जत बचाने के लिए। वैसे तो कोई काम करना नहीं है ज़मीन पर कि लोगों को जॉब दे दें, लोगों के लिए अच्छी फैसिलिटी हेल्थ की लाएं, एजुकेशन की लाएं। अब लोगों को टैकल करना है तो क्या करना है, सीधा सीधा INDIA के ऊपर आंचल लगाने स्टार्ट कर दिए, जम्मू कश्मीर का इशू उठाना स्टार्ट कर दिया। तो कई सारे धर्म के अंदर में ऐसे धर्म के ठेकेदार भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो लोगों को इस नाम पर लड़ाते हुए नजर आते हैं। तो जब भी कोई ऐसा इशू उठता है तो वो चिल्लाने लगते हैं। तो कई बार कम्युनल आउटरेज यहाँ पर देखने को मिलते हैं इसकी वजह से, ठीक है। इसी के स, इसी के चलते यहाँ पर state interference in personal matter जो कि यहाँ पर आता है तो उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क लगता है कि क्या स्टेट इस तरीके से पर्सनल मैटर में इंटरफेयर कर सकते हैं, क्योंकि शादी विवाह जो है वो पार्ट जब आप लोग जाएंगे थर्ड में फंडामेंटल राइट के अंदर में, तो ये बोला गया कि राइट टू मैरिज जो है वो इंसान का प्राइवेसी का पार्ट हो जाता है, अपने हिसाब से अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं, आर्टिकल 21 के तहत, तो क्या उसको पर्सनल मैटर में इंटरफेयर करने का अधिकार है जो यहाँ पर पर्टिकुलर गवर्नमेंट रहती है, ये तो देखने को मिलेगा, ठीक है। और इसी के साथ में कॉन्स्टिट्यूशन एक तरीके से <laughs> आप लोग देखो इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर आर्टिकल 44 बोल रहा है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए, आर्टिकल 21 बोल रहा है कि आप लोग जो है किसी के पर्सनल मैटर में इंटरफेयर मत करो। अब देखो यही लाइन यहाँ पर लिखी हुई है अगर देखा जाए तो, मतलब कि एक साइड में बोल दिया उन्होंने यूनिफॉर्मिटी लेकर आओ, एक साइड में बोल दिया कि इंसान की जिंदगी में इंटरफेयर मत करो, समझ रहे हो आप लोग यहाँ पर। तो ये इस तरह की कॉन्ट्रोवर्शियल जब चीजें आती है उस टाइम पर फिर बुद्धा वाला पात आता है कि कोई मिड पात निकाल लेते हैं यार चीजों को सही करने के लिए। तो यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन की चीजें भी सारी एक पैटर्न में आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगी, वहां पर बहुत सारी चीजें आप लोगों को एक दूसरे को कॉन्ट्रोवर्स एक तरीके से करती हुई नजर आएंगी यहाँ पर, ठीक है। तो आप लोग समझ सकते हैं। पर लेकिन अगर मैं बात करूं यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में, ये आज की बात नहीं है, कॉलोनियल टाइम पे भी यहाँ पर इस तरीके से बेसिकली यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में बात की गई थी लगभग 1835 के टाइम पर, ठीक है। यानी कि ये पहले से ही बात चली आ रही थी, क्योंकि सोसाइटी में एक यूनिफॉर्मिटी आती है ना, उस यूनिफॉर्मिटी से ये फायदा देखने को मिलता है कि कुछ रूल प्रॉपर वे में इंप्लीमेंट किए जा सकते हैं। इसीलिए यहाँ पर ये जब यहाँ पर ये इसके बारे में बात की गई और फिर आगे चलकर 1941 में, जब तक तो देश आजाद भी नहीं हुआ था, एक पर्टिकुलर कमेटी बनाई गई, B N Rao committee, British government के द्वारा। वो भी चाहते थे कि ऐसा कोई यूनिफॉर्मिटी लेकर आया जाए और उसके बेस पर रिकमेंडेशन दी गई, जिसके बेस पर आगे चलकर जो हिंदू सक्सेशन एक्ट निकलकर हमारे देश में आया ना, वो वहीं से निकल कर आया, उस पर्टिकुलर कमेटी के बेस पर जो रिपोर्ट दी गई यहाँ पर। पर लेकिन उस टाइम पर यहाँ पर मुस्लिम, क्रिश्चियन और जो पारसीज थे उनको अलग छोड़ दिया गया, क्योंकि ये बातें निकल कर आने लगी कि हिंदू तो यहाँ पर मेजोरिटी में है इंडिया के अंदर में और ये लोग माइनॉरिटी में हैं। तो ऐसा किया जा रहा है कि हिंदू जो है वो कहीं ना कहीं इनको दबाने की कोशिश कर रहे हैं, इनसे इनके अधिकार छीनने की कोशिश की जा रही है। और देश आजाद हो रहा था, देश का बंटवारा हो रहा था, इंडिया और पाकिस्तान यहां पर बन रहे थे, तो ऑलरेडी लोगों के मन में भय का इतना बड़ा माहौल था उस टाइम पर, ये नहीं चाह रहे थे कि इसकी वजह से और ज्यादा भय बने कि इंडिया और पाकिस्तान तो बनी रहे, अपने लोग जमीन जायदाद सब छोड़ छोड़कर जा रहे हैं, उसमें ऊपर से कुछ ऐसा इशू और आ जाए यहाँ पर जिसकी वजह से यहाँ पर लोगों के अंदर और डर पैदा हो जाए। तो इसलिए यहाँ पर हिंदू के लिए तो उसको इंप्लीमेंट कर दिया, पर दूसरों के लिए इंप्लीमेंट नहीं किया। और ये बहुत बड़ा रीजन था भीमराव अंबेडकर जी और अटल बिहारी जी के बीच में लड़ाई का। वो दोनों बेसिकली एक तरीके से इस बात को लेकर कहीं ना कहीं एक दूसरे के कई बार एक तरीके से, हालांकि जो जवाहरलाल नेहरू जी उन्होंने कोशिश भी की यहाँ पर कि भीम राव अंबेडकर जी का सपोर्ट किया जाए, पर लेकिन वो उस चीज़ को सक्सेस नहीं हुए इंप्लीमेंट करने में, और इसीलिए उन्होंने अपने पद से इस्तीफा देने की भी यहाँ पर बात की थी। तो ये सारी चीज़ें आज की नहीं है, आप लोगों को आज देखने को मिल रही है, आप लोगों को लगे यार ये नई नई चीज़ें चीज़ें कहाँ से निकल कर आ गई। ये उस टाइम पर भी प्रॉब्लम थी और आज भी प्रॉब्लम है और कॉन्टिन्यूसली यहाँ पर ये प्रॉब्लम चली हुई आ रही है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये सारी चीज़ें आप लोगों के सामने टाइम टू टाइम आप लोगों को देखने को मिलती रहेंगी। तो इसके ऊपर काम करना जरूरी है और अगर काम नहीं किया जाएगा तो ये फिर से सामने निकल कर आएंगे और फिर से प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे।
और इवन ये सारी बातें आप लोगों को यहाँ पर UPSC भी समझती हुई नजर आती है। UPSC ने क्वेश्चन पूछे, आप लोग खुद देख लो क्वेश्चन आप लोगों के सामने। 2015 में उनके द्वारा क्वेश्चन पूछा गया, डिस्कस द पॉसिबल फैक्टर, एक तरीके से आप लोगों को फैक्टर बताने हैं जिससे कि हमारी कंट्री में यूनिफॉर्म सिविल कोड को लाया जा सके। कहां से? Directive principle of state policy. यानी कि आप लोगों को पता है, मैंने अभी बोला आप लोगों को पार्ट फोर में आप लोगों की चीजें देखने को मिल रही है। और ये जो बीच बीच में मैं बोल के चला जाता हूँ ना, पार्ट फोर में ये है, आर्टिकल फोर्टी फोर में ये है, ये पुराने पेपर एनालिसिस करना उठाकर आप लोग ये चक्षु खुल जाएंगे। ये सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं ऑलरेडी एग्जाम के अंदर में, ठीक है। मैच करने के लिए क्वेश्चन पूछ लिया, कहीं कैसे पूछ लिया, तो कोई भी बीच में बातें बता रहा होता है ना, ये सारी चीजें ये आप लोगों से क्वेश्चन की फॉर्म में एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो इसलिए कोशिश किया करो कि चीज़ों को इस तरीके से पढ़ो कि एग्जाम में आप लोगों का क्वेश्चन ना छूटे, चाहे कुछ भी कंडीशन देखने को ना क्यों ना मिले, ठीक है। तभी आप लोग चीज़ों को अंडरस्टैंड कर पाओगे और तभी चीज़ों को आप लोग ढंग से लेकर भी चल पाओगे। अब ये तो हो गया बेसिकली मेंस का क्वेश्चन पूछा गया, अटेम्प्ट करना एक दूसरे के साथ मिलकर अच्छे से और एक दूसरे का आंसर रिव्यू करने की कोशिश करना। बाकी प्रीलिम्स के अंदर क्वेश्चन बनते हैं, जी हाँ, टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के भी क्वेश्चन दिखाता हूँ ताकि आप लोगों के दिल को तसल्ली मिल जाए कि हाँ यहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं। क्वेश्चन जो है यहाँ पर 2012 में आप लोगों से पूछा गया यहाँ पर, और ये किसके बारे में, डीपीएसपी के बारे में बात की जा रही है। और डीपीएसपी भी आप लोगों को अलग अलग डिवाइडेड देखने को मिलेगी। अगर पॉलिटी के आप लोगों ने लेक्चर देखे होंगे मेरे तो आप लोग ये बात समझ पाओगे। और बात किसके बारे में की जा रही है, बात की जा रही है यहाँ पर ये basically directive principle of state policy की, और चार स्टेटमेंट दे रखी है। और फिर इंटरेस्टिंग जो मोड डाल दिया क्वेश्चन में वह है यहाँ बात की जा रही है कि which of the above are Gandhian principle that are reflect in the directive principle of state policy. तो गांधीयन प्रिंसिपल में आप लोगों को कुछ आर्टिकल देखने को मिलेंगे, जैसे आर्टिकल 40, वो पंचायत के बारे में बात करता है, ठीक है, कि पंचायत वगैरह ऑर्गेनाइज कराई जानी चाहिए, बिल्कुल सही है। आर्टिकल 43 का जो आप लोगों को यहाँ पर बी देखने को मिलेगा, 43 या फिर उसमें आप लोगों को कोऑपरेटिव सोसाइटीज के बारे में बात की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर कोऑपरेटिव सोसाइटीज के बारे में बात नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा प्रमोट करना बेसिकली एक तरीके से डेमोक्रेटिक सिस्टम कोऑपरेटिव सोसाइटी में, और जो educational economic interest schedule caste और शेड्यूल ट्राइब का, वो 46 के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा, वो भी गांधीयन प्रिंसिपल है। आप लोगों को यहाँ पर इंटॉक्सिकेशन जो होता है बेसिकली कोई शराब शराब पी रहा है, दारू पी रहा है, ये सब चीज़ें, तो उसको रोकने की रेस्पॉन्सिबिलिटी रहती है आर्टिकल 47 में गांधीयन प्रिंसिपल है। और जैसे कि गाय हो गए, उनके बछड़े हो गए, उनको काटना, उसको भी रोकने की बात की जा रही है, उनका एक तरीके से स्लोटर नहीं करना चाहिए, तो आर्टिकल 48 यहाँ पर ये बोलते हैं। तो यहाँ पर प्रमोशन ऑफ कॉटेज इंडस्ट्री के बारे में बात करें तो ये आप लोग यहाँ पर देखते हैं, जो कि आर्टिकल 43 में मैंने आप लोगों को बताया। तो ये दो चीज़ें आप लोगों को गांधीयन प्रिंसिपल में यहाँ पर आप लोगों को डायरेक्ट देखने को मिलेगी, ठीक है। बाकी securing the all worker reasonable और लीजर कल्चर, ये इस तरीके की अपॉर्चुनिटी तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये पर्टिकुलर अगर आप लोग जाकर देखोगे तो ऐसा नहीं कि पर्टिकुलर की ऑल वर्कर्स के लिए इस तरीके से यहाँ पर कोई चीज़ें फैसिलिटी प्रोवाइड कराने की बात यहाँ पर की जा रही है। गांधीयन प्रिंसिपल में पर्टिकुलर, मैं गांधीयन प्रिंसिपल के बारे में बात कर रहा हूँ जो मैंने अभी आप लोगों को आर्टिकल बताया है, तो उन आर्टिकल को आप लोग देखेगा। गांधीयन प्रिंसिपल और डीपीएसपी में जो डिफरेंस है वो अलग से आर्टिकल आप लोगों को मैंने बताए, वो आर्टिकल देखने को मिलेंगे। तो आंसर यहाँ पर क्या हो गया, आंसर यहाँ पर बी हो गया, ठीक है। ऐसे आप लोग समझ सकते हैं।
2021 में एक आर्टिकल पूछ रहे हैं यहाँ पर लेजिस्लेशन के बारे में, और बोला गया कि यहाँ पर एक तरीके से बोला जा रहा है एक पर्टिकुलर आर्टिकल के बारे में पूछा गया कि ये आर्टिकल जो है इसके बारे में आप लोग क्या समझते हैं। सीधा सीधा क्वेश्चन यहाँ पर एक आर्टिकल है आर्टिकल 14, तो उसके ऊपर एक डायरेक्ट क्वेश्चन दे लिया, उसके बारे में आप लोगों से पूछ के इसको जब आप लोग पढ़ोगे ये सारी चीजें आप लोगों को आर्टिकल 14 से नजर आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके के क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा रहे हैं एग्जाम के अंदर में डायरेक्ट। तो इसलिए कहता हूँ कि जब चीज़ों को पढ़ोगे ना ढंग से जाकर, आप लोग डीपीएसपी वाला चैप्टर जाकर पढ़ना जो मैंने आप लोगों को पढ़ा है। मैंने डिटेल में फंडामेंटल राइट वर्सेस डीपीएसपी भी आप लोगों को बताई है कि कैसे दोनों को कंपेयर किया जाता है। और कई जगह ऐसा भी हुआ कि डीपीएसपी को ज़्यादा पावर दे दी गई फंडामेंटल राइट के कंपेयर में इंदिरा गांधी जी के टाइम पर, वो भी इशू देखने को मिले। तो सारे बहुत ही डिटेल में डिस्कस किए हैं, जाकर पढ़ना, चक्षु खुल जाएंगे आप लोगों के, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर बोला जा रहा है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है वो बेसिकली कॉलोनियल टाइम पे यहाँ पर लेकर आने की बात की गई 1835 में, ठीक है, यूनिफॉर्मिटी लाने की बात की गई। ब्रिटिश रूल जो है अगर बात करें उसके बारे में, फोर्स करता है गवर्नमेंट को जहां पर बी एन राव कमेटी के थ्रू कि कोडिफाइड किया जाए हिंदू लॉ, ठीक है, 1941 में, और इनकी रिकमेंडेशन के बेस पर आगे चलकर हिंदू सक्सेशन एक्ट लेकर करा। ओनली वन स्टेटमेंट सही है, ओनली टू सही है, ओनली थ्री सही है, या फिर ऑल ऑफ द अबव सही है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, वो है बी। आंसर आप लोग देखते हैं यहाँ पर, ये सारी की सारी चीजें आप लोगों के साथ में है। क्या क्या चीजें हैं यहाँ पर आप लोग इसको समझ सकते हैं, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। बोलोगे गलत कैसे है, यहाँ पर नेक्स्ट ईयर लिखा हुआ है, नेक्स्ट ईयर नहीं यहाँ पर अडेप्ट किया गया, यहाँ पर ये आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, ये 1956 में अडेप्ट किया गया, ठीक है। और बाकी का जो साइड में छोड़ा गया यहाँ पर ये कम्युनिटी को, तो हिंदू के लिए यहाँ पर ये अडेप्ट किया गया। तो इस तरीके से समझना। तो तीनों के तीनों क्वेश्चन और यहाँ पर ये आंसर राइटिंग का तो टॉपिक ऐसे तैयार करो कि आगे भी अब ये कभी टॉपिक आएगा तो आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी होनी चाहिए कि अच्छा इस टॉपिक में ये चीज़ें और इस तरीके से हमारे माइंड में इसको लेकर क्लैरिटी लेकर चलनी है, ठीक है। और फीडबैक जरूर दिया करो, जैसा भी आप लोगों को लगता है कहीं अगर डाउट होता है तो उसको पूछ लिया करो, या कोई अच्छी चीज़ें लगती है तो उसको ऐड कर दिया करो, खराब चीज़ें लगती है तो उसको बता दिया करो कि सर ये गलत है यहाँ पर, उसको इंप्रूव कर लिया करेंगे। मिलजुल कर इसी तरीके से चीज़ों को आगे लेकर चलना है, जहाँ पर जो जो चीज़ें हैं आप लोग बता दिया करो, ठीक है। आई होप कि माइंड में क्लैरिटी आई होगी, कोई कंफ्यूजन हो तो बताना, उसको दूर किया जाएगा, ओके। काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ पर बात करेंगे पोल्यूशन के बारे में और पोल्यूशन का इंपैक्ट क्या पड़ सकता है। ये Down to Earth Magazine के द्वारा काफी डिटेल में कवर किया गया, आप लोग समझेंगे तो काफी सारी चीजें आप लोग को जानने को मिलेगी। ये जो आर्टिकल है UPSC प्रीलिम्स, ये बेसिकली इसी के साथ में जीएस पेपर 3 इन्वायरमेंट और जो पोल्यूशन के अंदर आप लोगों का टॉपिक बनता है वहां पर आप लोग इसको कनेक्ट कर पाओगे। डिटेल में समझेंगे आखिर न्यूज में क्या है और क्या क्या इंपैक्ट यहां पर पड़ता है, वो सारी बातें भी आप लोग यहां पर समझ पाओगे। पोल्यूशन, जिसको हिंदी में आप लोग प्रदूषण बोलते हैं, काफी खतरनाक चीज है, काफी सारे लोगों की डेथ होकर जाती है इसके थ्रू। और अगर इंडिया, अपने देश भारत के अंदर मैं बात करूं 2019 में 1.6 मिलियन लोगों की डेथ हो चुकी है पोल्यूशन की वजह से 2019 में। 1.6 मिलियन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये कि 16 लाख लोगों की जान चली गई है 2019 में पोल्यूशन की वजह से। आप लोग बोला हैं झूठी बात है, ऐसे थोड़ा ना होता है, ऐसे होता है। पॉल्यूशन की जब मैं आप लोगों से बात करता हूं तो आप लोगों को पता नहीं है, बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बुजुर्ग, बहुत सारे ऐसे लोग जो हॉस्पिटलाइज हैं, उनको बहुत सारे इश्यूज देखने को मिलते हैं और पोल्यूशन वन ऑफ द एक मेजर रीजन होता है उनकी डेथ का, अगर आप लोग इसको ढंग से माइन्यूट लेवल पर अंडरस्टैंड करेंगे तो। अगर INDIA के अंदर आप लोग बात करें, ओवरऑल जो पोल्यूशन रिलेटेड डेथ होती है वो है 2.4 मिलियन, यानी कि 24 लाख लोगों की जान जाती है। यानी कि अभी आप लोग बोल रहे थे कि यहाँ पर 1.6 यानी कि 16 लाख जाती है, अब 24 बोल दिया। क्या हमारा ही दिन में ही बना रहे हो क्या? बना नहीं रहा हूं, सुधार रहा हूं। मतलब यहां पर मैंने ओनली एयर पोल्यूशन के बारे में बात की है और यहां पर वाटर, लेड, इसी के साथ में दूसरे जो और पोल्यूशन देखने को मिलते हैं उसकी वजह से जो दिक्कतें निकल कर आती हैं उसके बारे में बात कर रहा हूं। तो इसी के चलते एक स्टडी की गई है पोल्यूशन एंड हेल्थ। ये एक स्टडी है pollution and health a progress update, और ये किसके द्वारा? द लैंसेट जो प्लानिटरी हेल्थ, इसके द्वारा यहाँ पर ये पब्लिश की गई है, जो काफी इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में आप लोगों को पता भी होना चाहिए। और कुछ लिखने के लिए आ जाए पोल्यूशन के बारे में, आप लोगों को कई बार निबंध आ जाते हैं एक तरीके से इन्वायरमेंट के बारे में लिखने के लिए, तो वहां पर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है आप लोग मेंशन कर सकते हैं। तो एक एक पॉइंट जो है काफी डिटेल में कवर करूंगा, अच्छे से सुनिएगा। अगर रिपोर्ट के बारे में मैं आप लोगों से कुछ फाइंडिंग्स के बारे में यहां पर बात करूं तो अगर आप लोग समझेंगे, ग्लोबली एयर पोल्यूशन अकेला जो है वो 66.7 लाख लोगों की डेथ करके चला गया। आप लोग बोलोगे यार हमारे देश में ही ज्यादा हो गई, यहां पर अभी आपने बताया लगभग 16 लाख लोगों की जान हमारे देश में चली गई और पूरी दुनिया में 66 लाख लोग ही मरे इससे। रीजन क्या है? अगर पोल्यूशन की रिपोर्ट के हिसाब से आप लोग उठाकर देखोगे दुनिया में सबसे ज्यादा मोस्ट पोल्यूटेड एरिया कहां कहां पर आते हैं, आप लोगों को मैक्सिमम जो है अपने देश की सिटीज वहां पर नजर आएंगी। तो इसीलिए वो पोल्यूशन जो है वो हमारी नसों में दौड़ रहा है, उसकी वजह से यहाँ पर ये बातें निकल कर आती है। अगर overall pollution related responsible estimation death के बारे में बात करें 2019 में ओवरऑल की बात की जा रही है, तो यहाँ पर बात की जा रही है कि हर छठे में से एक जो इंसान है वर्ल्ड वाइड उसकी डेथ आप लोगों को यहां पर देखने को मिल रही है। 2019 का डेटा है ये आप लोगों के सामने, इसको आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। अगर बात करें यहां पर ये काफी इंपॉर्टेंट है, 80 करोड़ जो चिल्ड्रन है वो एस्टिमेट ये एक तरीके से उनके अंदर जब चेक किया गया तो ब्लड में उनके लेड यानी कि सीसे की मात्रा जो है काफी ज्यादा देखने को मिली। जो हम लोग खाते पीते हैं ना उससे आप लोगों ये सारी चीजें सामने निकल कर आती है, ठीक है। तो ये चीजें हमारे समझने के लायक है काफी ज्यादा तरीके से। ये जो क्वांटिटी एक्सीड हो चुके हैं 5 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर, तो ये आप लोगों को यहां पर इसकी मात्रा देखने को मिलेगी। एयर पोल्यूशन जो है उसकी वजह से, केमिकल जो पोल्यूशन है उसकी वजह से, एजिंग जो है उसकी वजह से, और इसी के साथ में जो भी आज के डेट में पोल्यूशन को एक्सपोज हम लोग हो रहे हैं, पोल्यूशन के सामने हर टाइम हम लोग रहते हैं, उसकी वजह से फोसिल फ्यूल जो एयर पोल्यूशन में होता है उसकी वजह से आज की डेट में 8 बिलियन पर डे का नुकसान हो रहा है, ये आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। कॉस्ट बताई जा रही है पोल्यूशन की जो दुनिया को नुकसान हो रहा है, अपने देश में नहीं ऑल ओवर वर्ल्ड में, पूरे ग्लोबल की बात कर रहा हूं। आठ बिलियन, आठ बिलियन एक ह्यूज मनी आप लोगों को देखने को मिलती है। किसी, अगर किसी कंट्री को श्रीलंका को दे दे तो श्रीलंका जो है अपने पैरों पर खड़ा हो जाएगा।
एक दिन में पूरी दुनिया को इतना नुकसान हो रहा है पोल्यूशन की वजह से, और ये मैक्सिमम पोल्यूशन आप लोगों को देखने को मिलेगा, उसमें हमारा योगदान काफी ज्यादा आप लोगों को नजर आएगा, यानी कि इंसानों के द्वारा की गई हरकतें मैक्सिमम आप लोगों को देखने को मिलेगी। कुछ बातें मैंने बता दी है, कुछ और बातें जान लो अपने ही देश के बारे में। एयर पोल्यूशन के मैंने बताया 16 लाख के करीब लोगों की डेथ हुई 2019 में, 17.8 है ओवरऑल डेथ जो भी देश के अंदर हुई है। हम लोग बोलते हैं ना अभी कोविड नाइनटीन की वजह से कितने सारे लोगों की जान चलेगी, भाई साहब ये आप लोग गिनते भी नहीं हो, ये जो लोगों की डेथ हो रही है इनके बारे में कोई बात ही नहीं करता है। तो एयर पोल्यूशन रिलेटेड डेथ यहां पर इसके द्वारा बताई गई है। 9.8 लाख जो है वो पार्टिकुलेट मैटर 2.5 आप लोगों को देखने को मिलेगा, और सिक्स पॉइंट जो फाइव, सिक्स पॉइंट वन लाख जो है वो house hold air pollution. House hold में घरों में आप लोगों ने देखा होगा चूल्हे के ऊपर जो बेसिकली सब्जी खाना बनाया जाता है उसके बारे में आप लोगों ने देखा है नॉर्मली जो ये सारी चीजें यूज की जाती हैं ये जाने अनजाने में हमारी हेल्थ को बहुत ज्यादा बर्बाद कर रहे होते हैं। तो दो तरीके के पोल्यूशन होते हैं, इंडोर पोल्यूशन और आउटडोर पोल्यूशन, तो वो काफी ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। एक्सट्रीम पॉवर्टी वाले जो लोग होते हैं, जो काफी गरीब तबका है सोसाइटी का, एक तो इंडोर पोल्यूशन की वजह से मरता है और दूसरा वाटर पोल्यूशन, पीने के लिए स्वच्छ पानी नहीं मिलेगा उस इंसान को, और दूसरा यहाँ पर अगर बात करें घरों में चूल्हे वगैरह जो जलाए जाते हैं उनमें गोबर, उपले या फिर लकड़ियां वगैरह इस्तेमाल की जाती हैं, जिसकी वजह से महिलाओं की डेथ होती है और मैक्सिमम ये चीजें देखने को मिलेगी। सिमिलर काइंड ऑफ कंडीशन बन जाती है जहां कोई इंडस्ट्री है। आप लोगों को इंटरेस्टिंग चीज बताऊं, अभी दिल्ली के अंदर कोई भी इंडस्ट्री नॉर्मली आप लोगों को ज्यादातर देखने को नहीं मिलती है, सारी इंडस्ट्री एनसीआर वाले रीजन में निकाल दी है, यानी कि गाजियाबाद, मेरठ, अलवर, ये सारा जो आसपास वाला रीजन आप लोगों को देखने को मिलेगा ना, वहां पर इंडस्ट्री निकाल दी उनके द्वारा। क्यों? क्योंकि उनको पता है पोल्यूशन फैला रहा है, तो दिल्ली के अंदर पोल्यूशन नहीं चाहिए, आसपास के लोग मरते रहो, <laughs> ठीक है। और ये हर एक गवर्नमेंट जो है वो कोशिश करती है कि अपने रहने की जगह सुरक्षित होनी चाहिए, क्योंकि जब हमारे देश में यहाँ पर कोई बाहर का डिग्नेटरी आता है तो ये बोलते हैं कि उसने इतने टाइम में इतनी सारा पोल्यूशन पी लिया है। और याद होगा बराक ओबामा साहब जब स्टार्टिंग में आया करते थे तो उस टाइम पर कई सारे ऐसे हा हुल्ला भी हुए थे कि INDIA के अंदर जाओगे इतना पोल्यूशन पीकर आओगे, INDIA तो पोल्यूटेड कंट्री है। तो ये सारे इश्यूज आप लोगों को यहाँ पर रेगुलरली देखने को मिलते हैं। INDIA स्पेसिफिक हाईलाइट के बारे में बात करें तो वर्स्ट अफेक्टेड लोग कौन है? एयर पोल्यूशन से सबसे ज्यादा किस एरिया में अफेक्टेड लोग नजर आएंगे? इंडो गैंगेटिक प्लेन। ये वो रीजन है जहां से हमारी जो प्यारी गंगा रिवर है वो बहते हुए जाती है, तो इस प्लेन को इंडो गैंगेटिक प्लेन की कैटेगरी में आप लोग रख देते हैं। अगर मैप में भी आप लोग देखोगे तो जहां जहां से गंगा रिवर बहकर जा रही है तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसमें उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, ये सारा रीजन आप लोगों को यहाँ पर नजर आ जाएगा। तो यहाँ पर सबसे ज्यादा लोगों की डेथ जो होती है वो पोल्यूशन की वजह से आप लोगों को देखने को मिलती है। और न्यू दिल्ली और मैनी मोस्ट जो पोल्यूटेड सिटी है वो INDIA के अंदर नजर आती है। काफी बड़ा रीजन क्या है, अगर कोई कोज आप लोगों से पूछने लगे, जो भी हम लोग जलाते हैं घास फूस जो हम लोग जलाते हैं आज के में, सिंगल लार्जेस्ट कोज आप लोगों को देखने को मिलेगा, काफी बड़ा। और कंजप्शन ऑफ द कोयल और क्रॉप जो बर्निंग होती है, आज की डेट में आप लोगों को ये नजर आता है जो बिजली आप लोग घरों में यूज कर रहे हैं ना, मैक्सिमम बिजली हम लोग कोयले से बना रहे हैं, और ये कोयला काफी ज्यादा खतरनाक होता है और अभी रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए इसका यूज करना पड़ता ही पड़ता है। और यहीं से ही आप लोगों को यहाँ पर बेसिकली जो लेड है ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो काफी इंपॉर्टेंट है। तो 5 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर यहां पर ये आप लोगों को देखने को मिल रहा है, जो कि काफी ज्यादा हो जाता है। 27 करोड़ बच्चे आज के डेट में इसकी चपेट में आ रहे हैं। तो इकोनॉमिक लॉस के बारे में अगर बात करें 2020 से लेकर 2019 तक का, वन परसेंट जीडीपी का खा चुका है यहाँ पर ये पोल्यूशन। जीडीपी में वन परसेंट बढ़ाने में ना इंसान जो है उसके यानी घुटनों पर आ जाता है, पर लेकिन यहाँ पर आप लोग देखो तो ये काफी ज्यादा जरूरी है। अगर कोज को थोड़ा सा और डिटेल में देखें तो नेचुरल कोज होंगे, जैसे डस्ट हो गया, स्मोक हो गया। जब यहाँ पर नहीं कहीं पर जंगल में आग लग गई, हमारे हाथ में तो नहीं है, जंगल में आग लग गई, कुछ हमारे हाथ में भी है कुछ हमारे हाथ में नहीं है, वो चीजें आप लोगों को देखने को मिलती है। नेचुरल फायर लग गई, पर लेकिन कहीं पर बवंडर आ गया, कहीं पर हवा चली तबा, तबा, वो नहीं ताबड़तोड़, वो हमारे हाथ में नहीं है। तो जो हमारे हाथ में है वो एटलीस्ट हम लोग को सुधारना चाहिए। तो मैन मेड जो कोज है, जैसे फॉसिल फ्यूल, रोड पर साइकिल चलाएं गाड़ी की जगह, जहां पर मोटरसाइकिल लेकर जानी है, कम से कम एटलीस्ट पांच किलोमीटर तक हम लोग एटलीस्ट साइकिल डेली चला सकते हैं आसानी से, तो साइकिल का इस्तेमाल कर सकते हैं आसानी से हम लोग। यहाँ पर रोड कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, बहुत सारे व्हीकल गए, बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं, कई जगह तो ऐसे बना बना कर तोड़ रहे हैं क्योंकि इलीगल कंस्ट्रक्शन हो गया, वो चीजें आप लोगों को देखने को मिलती है। इसी के साथ में फैक्ट्री दुनिया भर की देखने को मिलेगी, जिसमें से पानी भी बुरा निकलता है, धुआं भी निकलता है, और इसके साथ में आसपास वाले एरिया को बर्बाद करता है केमिकल निकलकर। तो पानी बेकार हो गया, धुआं बेकार हो गया, यानी कि एयर पोल्यूशन हो गया, वाटर पोल्यूशन हो गया, और केमिकल तो अब जोड़ लो, ये तो पूरी देह का पोल्यूशन हो गया। ऐसे आप लोग समझ सकते हैं। अब यहां से बाहर तो आप लोग ये सारी चीजें खाते पीते हो ही हो, जब घर में आप लोग जाते हो अपने तो वहां पर रही सही कसर पूरी हो जाती है। अगर घर में आज भी उपले गोबर की और ये सारी चीजें यूज की जा रही हैं तो वो एक अलग लेवल देखने को मिलेगा। और एक और नेक्स्ट लेवल है जो रही सही कसर और पूरी कर देता है, बुरा मत मानिएगा पर लेकिन रियलिटी है, वो है स्मोकिंग करना। यानी कि ऑलरेडी इतना स्मोक बाहर कर लेता है इंसान, उसके बाद में जब बीड़ी सिगरेट पीता है तो वो एक नेक्स्ट लेवल पर चीजों को ले जाकर रख देता है, वो और ज्यादा इंसान को बीमार बना देता है। तो यहां से एक नेक्स्ट लेवल की चीज आप लोगों को नजर आएगी, पोल्यूशन की वजह से चीजें और बर्बाद होती हुई नजर आएंगी। अब आप लोगों को यहां पर एक डेटा दिखा रहा हूं जिसको सोचकर आप लोग हैरान हो जाओगे। आप लोगों को सुना होगा बहुत सारी यार लोगों ने एक दूसरे को गोली मारकर हत्या कर दी, बहुत कम है, बहुत कम देखने को मिलेंगे। रोड में एक्सीडेंट हो गए डेढ़ लाख के करीब है, पर लेकिन इसके हिसाब से बहुत कम है। एड्स से, मलेरिया से मरने वाले लोगों की संख्या देखी जाएगी, ड्रग्स, अल्कोहल का, दारू का इस्तेमाल करने वाले लोगों की संख्या देखी जाएगी, मेल न्यूट्रिशन का शिकार या फिर कोई और रीजन में महिला और बच्चों की डेथ देखी जाएगी। इसको सबको अगर एक साइड रख दो और एक साइड में आप लोगों को यहां पर ये नजर आएगा, ठीक है, स्मोकिंग एंड एक तरीके से सेकंड हैंड स्मोकिंग। मान लीजिए मैं सिगरेट पीना स्टार्ट कर देता हूं, ठीक है, मेरे साथ में रहने वाले जो भी लोग हैं वो सेकंड हैंड स्मोकिंग करेंगे, यानी कि इनडायरेक्ट वे में बोला जाए तो वो पैसिव स्मोकिंग आप लोगों को देखने को मिलेगी। और रही सही बाकी टोटल पोल्यूशन की वजह से, तो यहां पर हम लोग इनके ऊपर महामहाई वो नहीं त्राहिमाम चिल्लाते रहते हैं, पर लेकिन जो रियलिटी में जो मेन कोज है जिसकी वजह से लाखों लोग जो है बर्बाद हो रहे हैं उसके बारे में कोई बात नहीं करेगा। तो ये है रीजन जिसके ऊपर हम लोग को फोकस देना चलना है, और इस रीजन को जब तक हम लोग आइडेंटिफाई नहीं करेंगे तब तक ऐसे ही इशू आप लोगों को देखने को मिलेंगे। इसमें आप लोगों की क्या राय है, आप लोग अपनी राय बेसिकली बता सकते हैं। इसीलिए आज की डेट में हम लोग क्या करना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा ट्री को हम लोग को प्लांट करना चाहिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल को यूज करना चाहिए, बाइसिकल सबसे बेस्ट आप लोगों को नेचर फ्रेंडली देखने को मिलेगा, हेल्थ के साथ साथ में वेल्थ यानी कि पैसा भी बचेगा और हेल्थ भी आप लोगों की सही रहेगी, ठीक है।
ऑल्टरनेटिव सोर्स यहाँ पर छतों पर क्या ले, सोलर पैनल यूज किए जा रहे हैं, ठीक है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करें, एक इंसान अपनी गाड़ी लेकर चल रहा है, ठीक है। चलो सही है कि आप लोगों को बहुत सारी ऐसी चीजें रहती हैं जो आप लोगों का एक नहीं, मान लीजिए आप लोग किससे मिलने जा रहे हैं, ठीक है, आप लोगों के पास में कोई सामान नहीं है तो आप लोग नॉर्मल जा सकते हैं, ठीक है, किससे मिलने जा रहे हैं, या फिर आप लोग की गाड़ी में चार पांच आदमी, समझ में आता है, फिर सही है गाड़ी लेकर चलो। अकेला इंसान गाड़ी लेकर जा रहा है, ठीक है, रीजन उनकी इंसान की भी गलती नहीं है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी ऐसी नहीं है कि वो गाड़ी का अल्टरनेटिव कर सके, वरना किसको ज्यादा दिक्कत है। सोचो अगर अल्टरनेटिव इतना अच्छा हो जाए कि इंसान को अपनी चीजें निकालने से ज्यादा लगेगा यार वो सही है, फालतू में क्या इसको निकाल के चलो, खुद चलाना पड़ेगा, बैठ के जाऊंगा ना मजे में, वो वाली चीजें। तो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो आउटडोर जो भी पोल्यूशन है यहाँ पर, अगर ये सारी चीजें आप लोग देखोगे, transport, dust, waste management, house की एनर्जी, एग्रीकल्चर, पेस्ट, ये सारी चीजें देखोगे और दूसरी साइड में यहाँ पर रिड्यूस करने के लिए ये चीजें देखोगे, तो इनमें बैलेंस बनाना बहुत जरूरी है अगर रियलिटी में हेल्थ सुधारना चाहते हैं, वरना हेल्थ नहीं सुधरेगी, हेल्थ जो है वो और ज्यादा बर्बाद होती नजर आएगी। और इससे दिल की बीमारी, लंग की बीमारी, अस्थमा, ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। आंखों में बीमारी, स्ट्रोक हो गया, रिड्यूस लाइफ स्पैन, इंसान की जिंदगी घटती जा रही है इन सब चीजों की वजह से, ये आप लोगों के सामने नजर आती है चीजें। तो इसके ऊपर काम करना जरूरी है और सोल्यूशन सारे आप लोगों के सामने ही है। रिन्यूएबल एनर्जी, हम लोग को वेस्ट को अलग अलग जनरेट करना पड़ेगा, इसके ऊपर फोकस देना पड़ेगा। ग्रीन बिल्डिंग आप लोगों को बनानी पड़ेगी, पेड़ पौधे जितने ज्यादा लगाओ। आप लोगों को रेगुलर लगभग दो चार दिनों के अंदर डेली कोई ना कोई मुझे जो ट्विटर के ऊपर टैग करता है, मैंने बोला था ना कि SLV army planting tree, आप लोग ये हैशटैग करके मुझे टैग किया करो जब भी कोई पेड़ लगाया करो, तो बहुत सारे बच्चे यहाँ पर करते हैं, तो आप लोग इसको देख सकते हो। तो इससे आप लोगों की लाइफ जो है वो काफी ज्यादा इंप्रूव होगी आसपास वाले एरिया में। और हर एक इंसान अगर इस तरीके से काम करने लगा, देखते ही देखते यार सारी चीजें चेंज हो जाएंगी। वो नहीं कहते आप लोग, हम लोकल भाषा में बोलते हैं कि ये जरा सी देर में एक वर्ड है कि लहम्बे के में चीज चेंज हो जाएगी, एक ऐसा वर्ड है जो कि बड़ी जल्दी फ्रिक्वेंटली चीजें चेंज हो जाएंगी। तो उसके लिए आप लोग काम करना पड़ेगा। क्या गवर्नमेंट काम नहीं कर रही है? दिल्ली गवर्नमेंट ने अभी लगाया था यहाँ पर स्मोक टावर, कई जगह और लगाया जा रहा है, धुएं को सोखेगा और प्योर प्योर हवा निकालेगा। पर लेकिन सोचो हमारे पेड़ पौधों से ज्यादा पावरफुल कुछ है अगर हम लोग उसको लेकर चलते हैं। गवर्नमेंट के द्वारा दुनिया भर की स्कीम चला रखी है, पर लेकिन लोग अवेयर नहीं है इनके बारे में। अगर बात करें गवर्नमेंट की जो इनिशिएटिव है एयर पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए, तो आप लोग यहां पर पढ़ सकते हैं। बेसिकली बात की जा रही है notified notification of the notification of the national ambient air quality standard, ठीक है, सेक्टर स्पेसिफिक एमिशन कितना होना चाहिए इसके बारे में सारी बातें बता रखी है। इसी के साथ में एयर क्वालिटी कैसी होनी चाहिए उसके बारे में बता रखी है। सीएनजी एलपीजी इनको कैसे लेकर चलना है, एल ये एथेनॉल ब्लेंडिंग के बारे में बात की जा रही है। एयर क्वालिटी इंडेक्स लॉन्च कर दिया, भारत स्टेज फोर से सीधे भारत स्टेज सिक्स पर जंप मार गए, पांचवें को गैप कर गए, क्यों? क्योंकि पोल्यूशन ज्यादा ना हो। बर्निंग जो है बायोमास उसके ऊपर देख रहे हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करने की बातें कर रहे हैं, पोल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट दिया जा रहा है। इसी के साथ में अगर बात करें air prevention and the control pollution act बनाया था 1991 1981 में, आज की बात नहीं है, पुराने टाइम की बातें हैं, ठीक है, बाबा आदम के जमाने से काम चला हुआ रहा है, हमको अब समझ में आ रहा है। ट्वेंटी फोर बाई सेवन यहाँ पर सेवनटीन्थ ये हाईलाइट पोल्यूशन जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है उनके ऊपर फोकस दिया जा रहा है। इसी के साथ में यहाँ पर पोल्यूशन एमिटिंग क्रैकर जो बेसिकली बनाए जा रहे हैं कि जो पटाखे चलाओ ऐसे छुड़ाओ जो कि ग्रीन क्रैकर हो, उसके बारे में बात की जा रही है। इसी के साथ में यहाँ पर अगर बात करें तो एक दिल्ली आइडेंटिफाइड सोर्स वाइज ये यहाँ पर लेवल एयर पोल्यूशन के बारे में बात की, कैसे यहाँ पर देखना है और कैसे उसको रेस्पॉन्ड करना है। और यहाँ पर आप लोगों के सामने रहता भी है, नॉर्मली हमारी कंट्री में सबसे जो बड़ी प्रॉब्लम लगती है, मैक्सिमम सिटी आप लोगों को दो कैटेगरी में देखने को मिलेगी। अगर इनको ध्यान से आप लोग देख पाओगे, ये जो दो कैटेगरी है ना यहाँ पर, ये वाली और ये वाली, और इसमें भी बहुत सारी पहुंची नजर आएंगी। यहाँ तो कोई कोई खुशनसीब होगा जो इस कैटेगरी में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो एयर क्वालिटी जो इंडेक्स है यहाँ पर जीरो से लेके पांच तक गुड होता है, इक्यावन से लेके सौ तक सेटिस्फैक्टरी होता है, सौ से एक सौ से लेके दो सौ तक यहाँ पर मॉडरेट होता है। यहां तक कहानी ठीक है, इसके ऊपर कहानी खराब है। सॉरी, एक सौ, दो सौ एक से लेके पुअर हो गया स्टार्ट तीन सौ तक, तीन सौ एक से लेके चार सौ तक वेरी प्योर, और मैक्सिमम कई तो यहां देखने को मिल जाते हैं। भाई साहब बीमार इंसान हो रहे हैं इतनी जिसकी कुछ हद नहीं है। तो इसके ऊपर काम करना काफी जरूरी है, वरना दिक्कतें देखने को मिलती है। और इसके ऊपर मैंने कई बार आप लोगों को पढ़ाया भी है सफर के बारे में। ये सफर नहीं है कि सफर करना इंसान को या फिर कहीं सफर में जाना, ठीक है, ये सफर है system of air quality and weather forecasting. तो ये हमारी कंट्री में एक ऐसा सिस्टम लॉन्च किया गया जिसके ऊपर कई बार क्वेश्चन भी बन चुके हैं। इंडिया में दिल्ली के अंदर बेसिकली इनॉग्रेट किया गया था अर्थ साइंस मिनिस्ट्री के द्वारा, और पुणे, मुंबई, अहमदाबाद में इसके आप लोगों को सिटीज में इसके एरिया देखने को मिलेंगे। डेवलप किसके द्वारा किया गया था, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। ये Indian Institute of Tropical Meteorology के द्वारा डेवलप किया गया, और आईएमडी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो कि इसी मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, ये इसको इंप्लीमेंट करने वाला है। एयर क्वालिटी अर्ली वार्निंग देता है, वेदर फोरकास्टिंग बताता है अलग अलग पैरामीटर को ध्यान में रखते हुए, और बहत्तर घंटे वाले तो वार्निंग दे देता है अगर कोई दिक्कतें होती हैं, ताकि सॉल्यूशन आप लोग निकाल सको। इसमें ये यहां तक बेंजीन, टोलुइन, ये ये सारी जो बेसिकली जाइलिन, मरकरी, ये भी यहां पर एक तरीके से इसके बारे में बताते हैं कि क्या क्या देखने को मिल रहा है। तो बेहतरीन सिस्टम यहां पर लॉन्च किया गया। तो ये सारी चीजें बेसिकली जो मैंने आप लोगों को पढ़ाई है, इनसे अलग अलग क्वेश्चन बन चुके हैं। अगर यहां से कल को कोई क्वेश्चन बन जाता है तो आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी होनी चाहिए। इवन आंसर राइटिंग के लिए भी कुछ आ जाता है तो आप लोगों को इसको लेकर कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। तो ये पूरा एक आर्टिकल था जिसमें मैंने सारी चीजें कवर कर दी। अब इतनी मेहनत करके यार पढ़ाई है तो क्वेश्चन जरूर पूछूंगा। अब क्वेश्चन पूछता हूं, क्वेश्चन के आंसर देते हुए चलो, वो भी अच्छे थे ताकि मुझे लगे कि हाँ पढ़ाया आप लोगों ने। सबसे पहला क्वेश्चन सफर के बारे में ही कर लेते हैं। बात की जा रही है सफर जो है ये डेवलप किया गया है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा। दूसरा बोला गया यहाँ पर ये इंट्रीगल पार्ट है यहाँ पर फर्स्ट एयर क्वालिटी जो earth warning system operated in Delhi. सही आंसर यहाँ पर क्या है? ए में बोला गया वन, बी में बोला गया टू, सी में बोला गया both one and two, D में बोला गया नन ऑफ द अबो। तो सही आंसर क्या है अगर आप लोगों के हिसाब से बात करूं, अभी मैंने डिस्कस किया यहाँ पर डेवलप किसके द्वारा किया गया, आईआईटीएम पुणे के द्वारा, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर आप लोगों को बी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये डेवलप किया गया बेसिकली पुणे के द्वारा, तो बी आंसर सही यहाँ पर, ना कि फर्स्ट, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का बी आंसर, ओके। बाकी टाइप ऑफ पोल्यूशन से भी रिलेटेड अगर आप लोगों से कोई पूछे तो ये नॉर्मल सी चीजें जैसे air pollution, land pollution, noise pollution, water pollution, light pollution, तो ये अलग अलग तरीके के पोल्यूशन होते हैं जो कि आज के डेट में हमारे इर्द गिर्द देखने को मिलते हैं, इनका भी हम लोग को ध्यान रखना पड़ता है।
2020 में क्वेश्चन पूछा गया और यहाँ पर अगर थोड़ा सा भी थोड़ा सा आप लोग चीजों को सोचकर चलेंगे तो क्वेश्चन का आंसर आप लोग कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर बेंजीन पॉल्यूशन के बारे में बात की गई है, अगर सारे पॉइंट आप लोग देखोगे तो आप लोग समझ पाओगे। यहाँ पर बात की जा रही है ऑटोमोबाइल, यानी कि जो भी आप लोग गाड़ी चलाते हैं उसमें से धुआं निकलता है, टबैको स्मोक धुआं निकलता है, वुड बर्निंग धुआं निकलता है, यूजिंग वार्निश वुड फर्नीचर यानी कि जो वार्निश यूज की जाती है वुड फर्नीचर पर धुआं नहीं निकलता है, using product made of the polythene, ठीक है, तो प्रोडक्ट है इसमें से धुआं नहीं निकल रहा है, ठीक है। अगर वैसे आप लोग चले यहाँ पर तो नॉर्मली जो बेंजीन है यहाँ पर अगर बात करें इसे वोल्केनो फटते हैं, ठीक है, अर्थक्वेक आते हैं बेसिकली उस तरीके से ना, जब ये सारी चीजें होती है तो वहां से आप लोग काफी ज्यादा पोल्यूशन निकलता हुआ नजर आता है। तो अगर थोड़ा सा यहाँ पर आप लोग कॉमन पॉइंट लगाओगे कि आप लोग जो बेसिकली नहीं है जो एक तरीके से डिफरेंस क्रिएट करना सीखोगे कि यहाँ पर ये ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें से डिफरेंट ऑप्शन कौन सा लग रहा है, तो एग्जामिनेशन हॉल में अगर ये ट्रिक आप लोग इस्तेमाल करना सीख गए तो काफी कुछ आप लोगों को यहाँ पर फायदा होता हुआ इसका नजर आएगा, तो ये जरूर याद रखना। तो अभी पोल्यूशन के बारे में बात करें, जैसे बेंजीन के बारे में मैंने बात की, अभी नेचुरल प्रोसीजर के थ्रू निकलता है, वोल्केनो हो गया, फॉरेस्ट में फायर लग गई, ठीक है, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ह्यूमन एक्टिविटी में जैसे मैंने बताया अभी यहाँ पर टबैको आप लोग पी रहे हो, ठीक है, वुड बर्न कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है, फ्यूल कोई इस तरीके से जलाया जा रहा है, इंडस्ट्रियल कहीं आग लग रही है, तो उसमें देखने को मिलेगा। तो अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड यहाँ पर आप लोगों को आंसर नजर आ जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं, है कि नहीं? तो थोड़ा सा ध्यान से सुनो तो चीजें होती हैं फिर, ओके। ये काफी इंटरेस्टिंग यहाँ पर सेकेंडरी पोल्यूटेंट के बारे में बात की जा रही है, यानी कि सेकेंडरी पोल्यूटेंट कैसे होती है। सेकेंडरी पोल्यूटेंट वो पोल्यूटेंट होते हैं जो कि ये एक तरीके से जो सेकेंडरी पोल्यूटेंट है वो एटमॉस्फेयर से आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ना कि किसी सोर्स से निकलते हैं। जैसे कि आप लोग व्हीकल चला रहे हैं, पावर प्लांट चला रहे हैं, उससे नहीं निकलते हैं, ये डायरेक्टली आप लोगों को यहाँ पर एक तरीके से एटमॉस्फेयर से नजर आएंगे। जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, सल्फर डाई, ये सल्फर जो ट्राइऑक्साइड हो गया, इसी के साथ में ओजोन हो गया, ये चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये सेकेंडरी पोल्यूशन की कैटेगरी में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो आंसर क्या हो गया यहाँ पर, आंसर हो गया इसका, सॉरी आंसर हो गया यहाँ पर, एक सेकंड, कार्बन मोनोऑक्साइड तो नहीं होगा यहाँ पर, आंसर हो गया इसका बी, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर बेसिकली प्राइमरी पोल्यूशन कौन से होते हैं जो कि आप लोग व्हीकल से निकलते हैं, कुछ जलाते हैं उससे निकलते हैं, तो कार्बन मोनोऑक्साइड तो निकलता है उससे, ठीक है, नाइट्रिक ऑक्साइड हो गया, ठीक है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड हो गया, ये सब चीजें। पर लेकिन सेकेंडरी पोल्यूटेंट नॉर्मली क्या होते हैं, जैसे सल्फर ट्राइऑक्साइड हो गया, नाइट्रिक एसिड हो गया, ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड हो गया, ये सारी चीजें, ओजोन हो गया, तो ये सारी चीजें आप लोगों को सेकेंडरी पोल्यूटेंट जो है, पोल्यूटेंट जो एक तरीके से फॉर्म होते हैं एटमोस्फेयर के अंदर में, तो ये आप लोगों को यहाँ पर नजर होगा, ना कि यहाँ से निकल कर ही आते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया हिसाब से अगर आप लोग देखोगे तो आंसर इसका बी हो गया। तो इस तरीके से क्वेश्चन आप लोगों के बनते हैं, तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ये एक ऐसा आर्टिकल है जो रिसेंटली बहुत ज्यादा न्यूज में है यार। अगर बात करेंगे यहाँ पर तो जीएस पेपर 3 UPSC प्रीलिम्स के अंदर भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। और बात करते हैं बायलेटरल रिलेशन के बारे में तो काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो जाता है। अगर दो कंट्री आपस में मिलकर किसी भी तरीके से काम कर रही है तो उसे बायलेटरल बोलते हैं। अगर तीन कंट्री मिलकर काम कर रही है तो उसे ट्राइलेटरल बोलते हैं। अगर चार कंट्री मिलकर काम कर रही है तो उसको आप लोगों ने देखा होगा उसको क्वाड बोलते हैं। और अगर इससे ज्यादा कंट्री काम कर रही है तो उसे मल्टीलेटरल आप लोग बोल देते हैं।
नॉर्मली आज की डेट में ज़्यादातर फोकस जो है कई सारे ऐसे ग्रुप निकल कर आ रहे हैं जिनके बारे में बहुत आप लोगों ने सुना होगा। जैसे जी सेवन के बारे में आप लोगों ने बहुत बातें सुनी है, इवन जी ट्वेंटी के बारे में भी बातें सुनोगे। इसी के साथ में आप लोग शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बातें सुनते हो कई बार, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉपरेशन के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। ये सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि मल्टीलेटरल की कैटेगरी में आती है, पर लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो है आज के डेट में हम लोग को अगर देखा जाए तो बायलेटरल रिलेशन पर ज़्यादा फोकस देना चाहिए। क्यों? क्योंकि मल्टीलेटरल रिलेशन की जब हम लोग बात करते हैं तो कोई ना कोई कंट्री जो है वो अपनी टांग अड़ाती हुई यहाँ पर नजर आती है। पर बायलेटरल में दो कंट्री अपने आप में काम करेंगे, जो जो कमियां और खामियां उसको इंप्रूव करने का काम करेंगे। तो अगर देखा जाए तो ज़्यादा जो रिजल्ट निकल के आता है वो बायलेटरल रिजल्ट का निकल कर आता है एज कंपेयर टू अगर मल्टीलेटरल एक ग्रुप में आप लोग जाकर बैठोगे। तो इसीलिए INDIA जो है अलग अलग कंट्री के साथ भी अलग अलग तरीके से कनेक्शन स्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि बायलेटरल तौर पर वो अच्छे से काम कर सके। अब ये इतनी कथा किस लिए सुनाई? इतनी कथा इसलिए सुनाई क्योंकि आज की डेट में हम लोग मिलकर काम करना चाहते हैं शंघाई सॉरी जो यूरोपियन यूनियन के साथ में। यूरोपियन यूनियन यानी कि यूरोप के देशों का एक संगठन, एक समूह। आप लोग यहां पर देख सकते हैं ये है द यूरोपियन यूनियन। ये एक ऐसा ग्रुप है जो कि काफी सक्सेसफुल ग्रुप आप लोग इसको बोल सकते हो। और जब कोई इंसान सक्सेसफुल होता है तो उसको फॉलो करने वाले बहुत सारे लोग मिल जाते हैं। इसको फॉलो कर कर यहाँ पर आसियान जो ग्रुप है उनके द्वारा बनाया गया दस मेंबर का, हालांकि इस लेवल पर वो नहीं पहुंच पाए आज तक भी जिस लेवल पर यूरोपियन यूनियन है। इसी को फॉलो करते हुए यहाँ पर अफ्रीकन जो यूनियन है उसके द्वारा काम किया गया, हालांकि उनके द्वारा भी यहाँ पर इस लेवल पर नहीं पहुंचा गया जिस लेवल पर यहाँ पर ये पहुंच गए हैं। तो यानी कि इनका ग्रुप जो है वो काफी शानदार आप लोगों को देखने को मिलेगा। इस ग्रुप के अंदर टोटल मिलाकर 28 कंट्री हैं। रुको रुको, स्टॉप स्टॉप, 28 ही है क्या? नहीं, 28 नहीं है, अब एक बाहर निकल चुका है इसलिए याद रखिएगा 27 ग्रुप आज की डेट में इस ग्रुप के अंदर मेंबर है। क्योंकि यूके जिसको आप लोग ब्रिटेन बोलते हो वो ब्रेग्जिट के थ्रू यहाँ पर ब्रेग्जिट मतलब ब्रिटेन का यूरोपियन यूनियन से एग्जिट। तो अब टोटल मिलाकर 27 मेंबर यहाँ पर रह गए हैं। और ये 27 मेंबर जो है इनका खुद का बैंक है, इनकी खुद की करेंसी है, जैसे आप लोग बोल सकते हैं यूरो, ठीक है। तो यूरो इनकी खुद की करेंसी है जो ये इस्तेमाल करते हैं अपने देश में, यहाँ पर इसको व्यापार के लिए यूज किया जाता है। तो ये एक ऐसा ग्रुप है, अगर किसी कंट्री के साथ में सोचो ये ग्रुप खुद से अगर रिलेशन करने बैठ जाए तो कितने शानदार तरीके से कितनी सारी कंट्री जो है एक साथ में आकर यहाँ पर रिलेशनशिप में आ जाएंगी। तो इसीलिए यहाँ पर इसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं और कई सारी बातें मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊंगा। पहले थोड़ा सा एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं जिससे अक्सर आप लोगों के क्वेश्चन भी पूछ ले जाते हैं और अभी आप लोगों ने एग्जाम देखा होगा उठाकर, उसमें कई क्वेश्चन आप लोगों के ऑर्गेनाइजेशन से डायरेक्ट पूछे गए। बात करते हैं यूरोपियन यूनियन के बारे में। यूरोपियन यूनियन जो है वो एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें 27 यूरोपियन कंट्री आज के डेट में देखने को मिलेगी और इसका फॉर्मेशन 1993 में किया गया था। ब्रसेल्स बेल्जियम के अंदर आप लोगों को इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा।
अगर बात करें इसके अंदर, पहले यहाँ पर फोर्स में जब आई तो यहाँ पर जो ट्रीटी साइन की गई थी 28 कंट्रीज के द्वारा की गई थी, ठीक है। तो इसको आप लोग यहाँ पर मास्ट्रिच ट्रीटी के नाम से भी जानते हैं। जो ट्रीटी है इसको आप लोग ट्रीटी ऑफ यूरोपियन यूनियन के नाम से भी आप लोग जानते हैं, जिसके थ्रू इसका फॉर्मेशन किया गया। अच्छी बात यहाँ पर यह, कई सारी कंट्री ऐसी हैं यहाँ पर आज की डेट में भी, जो कि यहाँ पर मैंने अभी बताया ना कि कॉमन करेंसी क्या है, वो है यूरो। जैसे हमारी करेंसी क्या है, हम लोग रुपये यूज करते हैं अपना, ऐसे यहाँ पर यूएसए डॉलर यूज करता है, तो सबकी अपनी अपनी करेंसी है। हमारी कंट्री की करेंसी रुपये हो गए तो इनकी कंट्री की करेंसी होगी यूरो। हालांकि अलग अलग उनकी खुद की भी करेंसी है, पर लेकिन एक कॉमन करेंसी ये यूरो इस्तेमाल करते हैं। तो 27 कंट्री में से ओनली 19 देश ऐसे हैं जो यूरो का इस्तेमाल करते हैं as a official currency. 9 member जो कि अक्सर क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा गया, जैसे बुल्गारिया हो गया, ठीक है, इसी के साथ में यहाँ पर क्रोएशिया हो गया, चेक रिपब्लिक हो गया, Denmark, Hungary, Poland, Romania, Sweden, United Kingdom अब तो हट भी चुका है यहाँ से। ये यूरो यूज नहीं कर रहे हैं, ये अपनी खुद की पर्सनल करेंसी यूज कर रहे हैं। जैसे यूनाइटेड किंगडम की आप लोगों को पता है पर्सनल करेंसी क्या है, तो इसकी है पाउंड। सिंबल कुछ ऐसा आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि हार्ड करेंसी है आईएमएफ की, उसके अंदर आप लोगों को ये करेंसी देखने को मिल जाती है। जो यूरोपियन यूनियन है उसके द्वारा यहाँ पर एक सिंगल पॉलिटिकल एंटिटी के तौर पर अपने आप को क्रिएट किया। सिक्योरिटी के नाम पर बात करें या किसी भी चीज के नाम पर, जब वर्ल्ड वॉर सेकंड खत्म हुई, इनको लगा यार कोई ना कोई अब तक तो हम लोगों ने पूरी दुनिया पर रूल किया है, कल को अगर हमारे ऊपर रूल कर लेगा। और इनको सबसे बड़ा डर था यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से। क्यों? क्योंकि इनकी इतनी खस्ता हालत हो चुकी थी वर्ल्ड वॉर सेकंड को लड़ते लड़ते, इनके रिसोर्सेज लगभग खत्म हो चुके थे। कहने के लिए तो जीत गए, पर लेकिन ये वैसी बात है कि जीतने के चक्कर में यहाँ पर ही अपना सब कुछ गवा बैठे और इवन दूसरे के जो है कर्जदार भी बन बैठे, और वो दूसरा कोई नहीं, वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ही है। इसलिए आप लोग बोल सकते हैं कि सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में जो दुनिया को चलाने वाला देश निकल कर आया था वो था यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। वरना आप लोग सोच सकते हैं ना, एक ब्रिटेन, यूरोपियन यूनियन, एक तरीके से जो ब्रिटेन है, जो यूके आप लोग नॉर्मली बोलते हो, वो ऐसा देश जिसने हमारे देश के ऊपर 200 साल तक रूल किया, वो अपनी इज्जत बचाने के लिए एक ऐसे ग्रुप बना रहे हैं लोग यहाँ पर। फ्रांस हो गया, पोर्चुगल हो गया, इन्होंने दुनिया के ऊपर रूल किया है। अब वो अपनी इज्जत बचाने के लिए ग्रुप बनाकर बैठ रहे हैं ताकि कल को जो है कोई और आकर इनके ऊपर रूल करना स्टार्ट न कर दे। इसलिए सारे इकट्ठे आए। आप लोगों ने वो कहावत सुनी है ना कि एक बाप होता है उसके एक एक बाप होता है उसके चार लड़के होते हैं, तो वो देखता है कि चारों आपस में लड़ते रहते हैं, ठीक है, तो वो कहता है कि यार इनको सुधारना पड़ेगा, मेरी उम्र हो रही है, पता नहीं किस दिन में निकल गया तो फिर कैसे ये चलेगा बेसिकली घर, और सारी दिक्कतें यहाँ पर देखने को मिल सकती हैं। तो क्या करता है वो सबको उठाकर एक बुलाता है अपने रूम में और एक एक लकड़ी देता है, बोलता बोलता है इसको तोड़ के दिखाओ। तो सारे मिलकर एक एक आराम से तोड़ देते हैं उसको लकड़ी को। पर लेकिन फिर क्या करता है वो चारों की चारों लकड़ी को इकट्ठा करके एक जगह बांधता है और फिर बोलता है कि इसको तोड़ के दिखाओ। तो फिर वो किसी की भी बस की तोड़ना नहीं रह जाती है। तो इससे क्या समझ में आता है कि जब मिलजुल कर रहोगे तो कोई भी जो है तुम्हारे ऊपर दादागिरी नहीं दिखाएगा और चीज़ों को तुम अच्छे से लेकर चल भी पाओगे। तो यही चीज़ इनकी समझ में आ गई। तो ये एक वन मार्केट के लिए एग्री हो गए, वन करेंसी के लिए एग्री हो गए। अगर कोई कल को चलकर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर रहा है तो ये सारे उसके अंदर आ जाते हैं। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा। हालांकि आसान नहीं है जितना बोला जा रहा है, कई सारे चैलेंजेस भी आप लोग यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, पर फिर भी इनके द्वारा जो है मिलकर एक दूसरे को ये सहमत हो गए कि हाँ चलो ठीक है ऐसा कुछ करते हैं ताकि सिचुएशन को सुधारा जा सके। ये बिल्कुल ऐसे ऐसे ज्वाइंट फैमिली नहीं होता है, एक ज्वाइंट फैमिली में क्या हो गया, अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन जो है प्रॉब्लम में है तो पूरा परिवार जो होता है वो साथ में खड़ा रहता है। तो ज्वाइंट फैमिली का यही आप लोगों को फायदा देखने को मिलेगा। पर लेकिन अगर इंडिविजुअल रहेंगे तो अपनी प्रॉब्लम अपने आप उनको सुधारनी पड़ेगी। तो इस तरीके से आप लोग चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। एक और ये छोटा सा मैप है जो आप लोग यहाँ पर काउंट कर सकते हैं, करंट मेंबर कौन कौन से हैं, ऑफिशियल कैंडिडेट कौन कौन से हैं, रिकॉग्नाइज करते हैं एज ए पोटेंशियल कैंडिडेट, और जो अभी यहाँ पर छोड़कर भागे हैं तो ये आप लोग यहाँ पर दिख रखा है। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जिसके बारे में आप लोग मोटा मोटा आइडिया रख सकते हैं। अब ये तो कहानी हो गई यूरोपियन यूनियन के बारे में। अब कहानी करेंगे इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बारे में। इंडिया और यूरोपियन यूनियन जो है उनके द्वारा भी फर्स्ट राउंड की नेगोशिएशन एक तरीके से बातचीत की गई। जैसे नहीं ऐसे कई रिश्तेदारी करनी होती है, लड़का लड़की देखने जाते हैं तो पहले आप लोग देखने आ जाओ लड़के को, फिर हम लोग लड़की देखाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से तो वो वाली बात है। तो इंडिया और यूरोपियन यूनियन ने ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट यहाँ पर देखने को मिला, जिसके चलते ज्योग्राफिकल इंडिकेटर की बात की गई जीआई की, और ये अभी यहाँ पर न्यू दिल्ली के अंदर सामने निकल कर आई। अगर बात करें इस राउंड में लगभग बारह सॉरी बावन ऐसे टेक्निकल सेशन देखने को मिले, जिसमें 18 पॉलिसी सेशन थे और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के रिलेटेड सात सेशन ऐसे थे जो कि इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करते हैं, और जियोग्राफिकल इंडिकेशन के बारे में भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे, कुछ सेशन यहाँ पर निकल कर सामने आए। अब सेकंड राउंड जो होगा इसका वो होगा सितंबर के महीने में, यानी कि फिर से न्यूज में आएगा और वो ब्रसेल्स के अंदर होगा। और ये वही ब्रसेल्स है जिसके बारे में मैंने अभी आप लोगों से बात की थी कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ब्रसेल्स बेल्जियम के अंदर में। तो यानी कि यहाँ पर इसका सेकंड राउंड देखने को मिलेगा। अब इंडिया वहां पर जाकर पार्टिसिपेट करेगा। वैसे अगर आप लोग यहाँ पर देख पाओगे तो ये पूरा एक स्लाइड आप लोगों के लिए तैयार किया गया है। 1960 से जब से यहाँ पर दो अगर चीजें आगे चले, जैसे जैसे इनकी चीजें बनना स्टार्ट हुई, यूरोपियन यूनियन एक तरीके से यहाँ पर चीजें चलना स्टार्ट हुई, तो यहाँ पर रिलेशनशिप भी दूसरी कंट्री के साथ में इनके द्वारा स्टैब्लिश करना स्टार्ट किए गए। जैसे 1983 में रिलेशनशिप जो है स्टैब्लिश किया गया डेलीगेशन यूरोपियन कमीशन के साथ में न्यू दिल्ली के, ठीक है। 1994 में यहाँ पर जो है बायलेटरल तौर पर आगे बढ़े इकोनॉमिक कोऑपरेशन, फिर स्ट्रेटेजिक तौर पर आगे 2004 में जब fifth India European Union summit हुई थी 2004 में हेग के अंदर में। इसी के साथ में ज्वाइंट एक्शन प्लान आ गया 2005 में। 2006 में यहाँ पर हाई लेवल का ग्रुप स्टेब्लिश किया गया, जिसके चलते दोनों मिलकर काम कर सकें, आगे चीज़ों को लेकर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर आगे लेकर काम कर सकें। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में और प्रोग्रेस देखने को मिली 2012 में, फिर और चीज़ों को आगे लेकर चले और यहाँ पर अभी सिचुएशन को आगे लेकर चल रहे हैं, मिलिट्री लेवल पर भी काम कर रहे हैं, क्लाइमेट चेंज के ऊपर काम कर रहे हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के ऊपर भी काम कर रहे हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। तो यहाँ से ऐसे पैटर्न में हम लोग चलते हुए नजर आ रहे हैं, यानी कि हम लोग ऐसे नहीं रुक गए हैं, हम लोग चीज़ों को आगे लेकर कॉन्टिन्यूसली चल रहे हैं। इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बारे में अगर आप लोग बात करें तो इंडिया यूरोपियन यूनियन जो ट्रेड और इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट है यहाँ पर ये ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसके चलते यहाँ पर दोनों कंट्री के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को ऑफिशियली आगे लेकर चल रहे हैं। और यहाँ पर इसी को इसी के बारे में भी मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताया भी कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के ऊपर यहाँ पर बात चल रही है, ठीक है। तो नेगोशिएशन चल रही है यहाँ पर और यहाँ से स्टार्ट हुई थी।
इसी को आगे चलाते हुए 2007 में यहाँ पर बात की जा रही है, ये है BTIA यानी कि ब्रॉड बेस्ड जो ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट होता है उसके बारे में बात की जा रही है। तो इंडिया और यूरोपियन यूनियन ने 2007 में यहाँ पर इसके ऊपर काम करना स्टार्ट किया ताकि और अच्छे से चीज़ों को लेकर चल सकें। तो 2007 में जब ये बातें हुई तो ब्रसेल्स के अंदर हुई थी, बेल्जियम के अंदर में, जहां से हम लोग चीज़ों को आगे लेकर चल पाए, ठीक है। अगर बात करें देखिए यहाँ पर अगर जितने अच्छे रिलेशन होंगे उतने अच्छे से हम लोग चीज़ों को आगे लेकर चल पाएंगे एक दूसरे की कंट्री के साथ में। हमको भी अच्छी खासी मार्केट मिलेगी और उनको भी अच्छी खासी मार्केट मिलेगी, क्योंकि वो तो एक मैन्युफैक्चरिंग हब भी है यूरोपियन यूनियन, हमारी कंट्री में आकर वो अच्छे से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो यूरोपियन यूनियन अगर बात करें 116 बिलियन के डॉलर का अमाउंट जो है दोनों के बीच में बायलैटरल ट्रेड के रूप में आप लोगों को नजर आता है। हालांकि ग्लोबल डिसरप्शन हुआ, बायलैटरल ट्रेड जो है फिर भी इंप्रेसिव रहे। यहाँ पर एनुअल ग्रोथ जो है 43% देखने को मिली। ग्लोबल डिसरप्शन क्या हुआ, कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है ग्लोबल लेवल पर जो है मंदी आ गई थी, ये आप लोग बोल सकते हैं। करेंटली यूरोपियन यूनियन और India second largest trading partner है आफ्टर यूएसए, और सेकंड लार्जेस्ट है आफ्टर, अगर सेकंड लार्जेस्ट डेस्टिनेशन है इंडिया का जहाँ एक्सपोर्ट होता है, यानी कि हमारा बहुत सारे गेहूं, चावल, आम, सब्जियां आप लोगों ने देखा होगा अक्सर यूरोपियन यूनियन में खरीदी जाती हैं। इसके बारे में आप लोगों को कई बार तो मैंने पढ़ा है। तो यूरोपियन यूनियन जो है वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो इंडिया के अंदर फ्लो होता है, ठीक है, तो अभी रिसेंटली जो है आठ परसेंट से लेकर ये अट्ठारह परसेंट हो गया, यानी कि हमारी कंट्री के अंदर काफी ज्यादा फायदा देखने को मिल रहा है। तो इससे आप लोग समझ सकते हैं हमारी कंट्री में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, हम लोग प्रोडक्ट नहीं बना रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रहे हैं एक्टिविटी पर, लेकिन सर्विस सेक्टर में हमारा कोई तोड़ नहीं है, क्योंकि हमारी कंट्री की जो इकोनॉमी बढ़ी है ना वो कहीं ना कहीं सर्विस सेक्टर के तौर पर बढ़ी है। जैसे अक्सर मैं आप लोगों को एक चीज पढ़ाता हूँ, ऐसा बता देता हूं जिससे आप लोग चीजों को समझ पाओगे। अगर कोई भी कंट्री है और उसकी इकोनॉमी जो है वो बढ़ रही है और अच्छे लेवल पर बढ़नी है वो, तो वो तीन पार्ट से होकर गुजरती है। पहला पार्ट क्या है, दूसरा पार्ट क्या है और तीसरा पार्ट क्या है, इनके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। और ये ऐसा क्वेश्चन है जो कि इंटरव्यू में भी आप लोगों से पूछा जाता है। पहले पार्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगा अक्सर रॉ मटेरियल आता है। रॉ मटेरियल का मतलब ये होता है, आप लोग इसको बोल सकते हैं कि एक तरीके से जैसे कि एग्रीकल्चर वगैरह हो गया, या फिर जैसे आप लोगों ने खुदाई की कहीं पर, वहां से आप लोगों ने क्रूड ऑयल निकाल लिया, कच्चा तेल, या फिर आप लोगों ने वहां पर आयरन ओर निकाल लिया, ठीक है, कच्चा लोहा। ये हो गया प्राइमरी सेक्टर जहां से आप लोग मटेरियल निकाल कर लेकर आते हैं। सेकेंडरी सेक्टर में आप लोग जाते हैं, मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी होती है यहाँ पर, जो कि आप लोगों का सेकेंडरी सेक्टर कहलाता है। इसमें मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी से यहाँ पर गेहूं उगाए आप लोगों ने, यहाँ पर जाकर आप लोगों ने उनके ब्रेड बना दिए, यहाँ पर टमाटर उगाए आप लोगों ने, यहाँ पर चलकर उनका टमाटो सॉस बना दिया, यहाँ पर आप लोगों ने आयरन ओर लेकर आए, यहाँ पर आप लोगों ने उसके लोहे के अलग अलग आइटम बना दिए, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर आप लोग क्या करोगे, जब ये आइटम बनकर तैयार हो जाएंगे सेकेंडरी सेक्टर के अंदर में, आप लोग इसको टर्सरी सेक्टर में लेकर जाओगे, और ये टर्सरी सेक्टर होता है सर्विस सेक्टर, यानी कि बेचने वाला सेक्टर। तो यहाँ पर जैसे कि कोई प्रोडक्ट हो गया उसको बेचना भी आप लोगों को ले जाकर, या फिर सर्विस की बात करें, जैसे मैं टीचर, आप एज ए टीचर आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, टीचिंग कर रहा हूँ मैं, तो मैं आप लोगों को सर्विस प्रोवाइड करा रहा हूँ, ठीक है। कोई डॉक्टर होता है वो आप लोगों का इलाज करता है तो वो भी आप लोगों को सर्विस प्रोवाइड करा रहा है। कोई लॉयर वकील आप लोगों को देखने को मिलेगा सर्विस प्रोवाइड करा रहा है।
इस तरीके से सर्विस होती है जो भी आप लोग आज के डेट में देखते हैं, इनका प्रॉपर अलग अलग कॉस्ट आप लोगों को देखने को मिलता है। तो ये जो सर्विस आप लोगों को मिलती है यहाँ पर, ये टर्सरी सेक्टर के अंदर आप लोगों को नजर आती है। नॉर्मली कोई कंट्री अगर बढ़ती है तो पहले उसका प्राइमरी सेक्टर बढ़ता है, फिर उसका सेकेंडरी सेक्टर बढ़ता है और फिर टर्सरी सेक्टर बढ़ता है। ऐसे ऐसे उसकी इकोनॉमी जो है वो बढ़ना स्टार्ट होता है। चाइना भी ऐसे ही ऐसे बढ़ा, इसलिए चाइना की जो है आज के में दुनिया में, वर्ल्ड में दूसरे नंबर पर सबसे बड़ी इकोनॉमी बोल सकते हैं अगर देखा जाए यूएसए को, अगर थोड़ा सा माना जाए कंपेयर में करके। हालांकि पीछे नहीं है आज के में चाइना किसी भी तरीके से, पर हमारी कंट्री में ये वाला जो मुद्दा है ना, ये बिल्कुल खत्म है। हम लोगों ने प्राइमरी सेक्टर से सीधा हम लोग टर्सरी सेक्टर पर जंप किए। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों ने हिस्ट्री हमारी ऐसी रख रखी थी कि हमारे यहाँ से रॉ मटेरियल तो निकाल कर लेकर चले गए और बने बनाए प्रोडक्ट हमारे यहाँ पर लाकर बेच दिए। तो वो जो आदत हमारी खराब हो रखी थी कि दूसरे के बने बनाए आइटम को यूज कर लेना, अपने आप मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी नहीं करना, वही हरकतें हम लोग यहाँ पर यूज करते रहे। तो इसकी वजह से चाइना के अंदर मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी डेवलप होती गई और हम लोग वहां से बने बनाए सामान खरीदते गए, चिल्लाते रहे, हंसते रहे, चाइना का चाइना मेड इन चाइना माल है, पर लेकिन कुछ भी वो बना तो रहे हैं, वो हम लोग बना नहीं रहे, हम लोग बने बनाए खरीद रहे हैं। तो इसकी वजह से हमारी कंट्री में जॉब क्रिएट होना बंद हो गया। ग्रोथ तो हो रहा था क्योंकि सर्विस सेक्टर में अच्छा खासा ग्रोथ होता है, पर लेकिन यहाँ पर जॉबलेस ग्रोथ आ रहा था। सर्विस सेक्टर में किन लोगों को जॉब मिलेगी? उन लोगों को जॉब मिलेगी। टीचर क्या कर सकता है? वही तो पढ़ा सकता है जिसको खुद नॉलेज हो। डॉक्टर वही तो इलाज कर सकता है जो खुद एक तरीके से स्किलफुल डॉक्टर हो। तो जो इंसान पढ़ा लिखा है उसी को जॉब मिलेगी। पर मैन्युफैक्चरिंग में क्या होता है, आप लोग उनको भी जॉब दे सकते हो जो एक प्रॉपर तरीके से, ऐसा नहीं है कि जो एक ऐसा इंसान जो कि यहाँ पर ज्यादा पढ़ा लिखा भी नहीं है, तो आप लोग बोल सकते हो, ठीक है। आप लोग कोई कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हो तो उसके लिए उसके पास में डिग्री होना जरूरी नहीं है, डिग्री तो पॉलिटिशियन बनने तक की नहीं है रिक्वायरमेंट यहाँ पर, तो ऐसा आप लोग समझ सकते हैं। तो हमारी कंट्री में ये मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर खराब था, इसी के चलते प्रेजेंट टाइम में जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा यहाँ पर क्या किया गया, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को उभारने के लिए मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट लेकर आया गया। पर लेकिन वो एक अलग बात है कि जिस लेवल पर एक्सपेक्टेशन लगाई जा रही थी उस मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट से, वो उस लेवल पर नहीं पहुंचा। अब उसी का दूसरा स्वरूप अब कनेक्टिविटी आप लोगों को देखने को मिलेगी, वो है आत्मनिर्भर भारत अभियान। तो वो भी कहीं ना कहीं अपने देश में मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी को बनाने की बात की जा रही है। तो ये अगर ये फुलफिल हो जाता है तो इसका मतलब ये कि हमारे देश में प्रोडक्ट बनना स्टार्ट हो जाएंगे, हमारे देश में जॉब क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगी, हम लोग अपना प्रोडक्ट बनाकर अपने आप यूज करेंगे, दूसरों का नहीं खरीदेंगे। तो ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो प्राइमरी से सेकेंडरी और सेकेंडरी से टर्सरी अगर कोई इकोनॉमी ऐसे चल रही है तो वो इकोनॉमी जो है वो बेस्ट तरीके से चल रही है। पर लेकिन अगर क्या हो गया कि प्राइमरी से सीधा यहाँ पर जंप कर कर अगर टर्सरी पर पहुंच गए और ये गायब कर दिया तो फिर यार दिक्कतें देखने को मिलती है। तो इसलिए जरूरी यहाँ पर यही है कि हम लोग को क्या करना है, हम लोग को पहले प्राइमरी डेवलप करना है, फिर अपना सेकेंडरी डेवलप करना है और तब टर्सरी डेवलप करना है। और कोई इकोनॉमी अगर आगे बढ़कर चली है, निकल कर चली है और दुनिया पर अगर रूल कर रही है तो वो इसी तरीके से रूल कर रही है कि उसने ये पाथ फॉलो किया है। तो यही पाथ हम लोग को भी फॉलो करना पड़ेगा। इलेवंथ की जो एनसीईआरटी है उसमें पूरा एक चैप्टर है और मैंने ये कवर करा रखा है पूरा का पूरा चैप्टर, अगर आप लोगों ने देखा होगा, नहीं देखा है तो उसको देख लेना यहाँ पर कि जो primary secondary tertiary sector by Veer, ठीक है। तो इससे आप लोगों के सामने वो लेक्चर खुलकर आ जाएगा। ओके, तो ये काफी सारी चीजें आप लोगों को बताई जाएंगी जिसको आप लोग कनेक्ट करके देख सकते हैं। ये तो सारी मैंने बातें बता दी वहां की। अब यहाँ पर चैलेंजेस क्या क्या निकल कर आते हैं, जैसे कि most favoured nation, most favoured जो नेशन होता है जिसको एमएफएन नेशन भी आप लोग बोलते हैं। तो यूरोपियन यूनियन जो है वो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट ट्रीटी प्रैक्टिस करती है यहाँ पर बेसिकली मोस्ट फेवर्ड नेशन, जिसके प्रोविजन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो मोस्ट फेवर्ड नेशन के कई सारे फायदे और कुछ नुकसान आप लोगों को देखने को मिलते हैं, जैसे कि एक्सेस हो जाती है लार्ज मार्केट की, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। पर लेकिन सबको ये फायदा देखने को मिलता है, ये नुकसान भी है। एक्सपोर्ट जो है उसकी कॉस्ट रिड्यूस हो जाती है, पर लेकिन आप लोगों को देखने को मिलेगा कि दूसरा भी आकर अगर वहां पर प्रैक्टिस कर रहा है तो आप लोगों को एक बार उसका फायदा देखने को नहीं मिलता है। कॉम्पिटिशन भी काफी ज्यादा इंक्रीज होता हुआ यहाँ पर नजर आता है। तो हर एक चीज के सिक्के का आप लोगों ने सुना है, हर एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो ऐसा ही कुछ आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। कुछ फायदे तो कुछ आप लोगों को नुकसान नजर यहाँ पर आएंगे, पर लेकिन डब्ल्यूटीओ ये बोलता है कि सबको आप लोगों को इक्वली ट्रीटमेंट यहाँ पर देना पड़ेगा। तो ये बातें यहाँ पर निकल कर आती हैं, ठीक है। फेयर एंड इक्विटेबल ट्रीटमेंट, यानी कि अगर कोई प्रोडक्ट हमारा यूरोपियन यूनियन का हमारे यहाँ आ रहा है, हमारा उनके वहां जा रहा है, तो जैसे हम लोग अपने प्रोडक्ट को ट्रीट करते हैं ऐसे इनके प्रोडक्ट को हम लोग को ट्रीट करना है, ठीक है, वो देखने को मिलेगा। मल्टीलेटरल इन्वेस्टमेंट कोर्ट, ये काफी ज्यादा खतरनाक होता है। कल को कोई इशू देखने को अगर मिलता है तो सेटलमेंट जो होता है, नॉर्मली हमारी कंट्री में सुप्रीम कोर्ट हम लोग हाईएस्ट अथॉरिटी बोलते हैं, या फिर इंटरनेशनल लेवल पर आप लोग बोल सकते हैं, जो भी यहाँ पर बिजनेस से रिलेटेड जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन होते हैं उसके अंदर जब बात जाती है यहाँ पर, तो यूरोपियन यूनियन जो है वो यहाँ पर बात करता है मल्टीलेटरल इन्वेस्टमेंट कोर्ट के बारे में, पर लेकिन INDIA जो है वो यहाँ पर इन चीजों पर ज्यादा फोकस नहीं देता है, तो ये इशू निकल कर आता है। नॉन टैरिफ बैरियर के बारे में बात करें, जैसे कि टैरिफ क्या होता है, हम लोगों ने टैक्स बढ़ा दिया, ये हमारी कंट्री में कोई चीजें डंप कर रहे हैं तो हम लोगों ने टैक्स बढ़ा दिया कि ये प्रोडक्ट हमारे यहाँ नहीं आना चाहिए। पर नॉन टैरिफ बैरियर का मतलब क्या होता है कि भाई साहब इतने ही इंपोर्ट करेंगे, इससे ज्यादा इंपोर्ट नहीं करेंगे। यानी कि मान लीजिए हम लोग हम लोग आज के डेट में आम बेच रहे हैं यूरोपियन यूनियन को, यूरोपियन यूनियन ने बोल दिया कि एक साल में पहले ये एक हज़ार किलोग्राम आम खाया करते थे, ठीक है, पर लेकिन अब इन्होंने बोल दिया कि एक हज़ार किलोग्राम नहीं भाई साहब, हमारे यहाँ बस सौ किलोग्राम ही आम चाहिए पूरे साल में, इससे फालतू आम नहीं आने चाहिए INDIA से। तो यानी कि अब 900 किलोग्राम आम का कट कर दिया तो ये नॉन टैरिफ बैरियर हो गया, या फिर कंप्लीटली बैन कर दिया तो टैरिफ नहीं बढ़ाया इन्होंने, ये बिना टैरिफ बढ़ाए यहाँ पर बैन लगा दिया। ऐसी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये कुछ ऐसे चैलेंज हैं जिनको दूर करना पड़ेगा अगर दोनों के बीच में आप लोगों को व्यापार करना है तो। तो ये भी एक काफी बड़ा मुद्दा है। तो क्या क्या चीजें इस टॉपिक में देखिए, अभी क्वेश्चन भी आप लोगों के सामने आएंगे जो कि आप लोगों को अटेम्प्ट करने हैं, उससे पता चलेगा। INDIA और यूरोपियन यूनियन के रिलेशन के बारे में बात की, प्राइमरी, टर्सरी, सेकेंडरी सेक्टर पूरा डिटेल में समझा दिया, ये अलग से पूरा एक टॉपिक कवर हो गया आप लोगों का, एनसीईआरटी एक चैप्टर बोल सकते हैं। INDIA और यूरोपियन यूनियन के रिलेशन यहाँ तक कैसे पहुंचे उसके बारे में बता दी, कुछ और बेसिक इन्फॉर्मेशन कैसे कैसे व्यापार चल रहा है, चैलेंजेस क्या है, यूरोपियन यूनियन के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन और यहाँ पर इसके मेंबर्स के बारे में कुछ बातें आप लोगों को बता दी। अब क्वेश्चन बड़े ही शानदार तरीके से पूछे जाते हैं आप लोगों से, जैसे कि ये क्वेश्चन होगा, आप लोग इसको अटेम्प्ट करिए, आप लोगों को तब पता चलेगा। बात की जा रही है कि यूरोपियन यूनियन के जो मेंबर हैं वो मेडिटेरेनियन सी के साथ में यहाँ पर ये बॉर्डर टच करते हैं, कौन कौन सा यहाँ पर कंट्री है जो कि मेडिटेरेनियन सी के साथ में बॉर्डर टच करता है। पहले बोला गया पोर्चुगल, दूसरा बोला गया यहाँ पर फ्रांस, तीसरा बोला गया स्पेन, यानी कि पुर्तगाल, फ्रांस और स्पेन। सही और करेक्ट स्टेटमेंट आप लोगों को बतानी है। मैं बेस्ट क्वेश्चन है एक तरीके से आप लोग यहाँ पर ये बोल सकते हैं, ऐसे क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आप लोगों से पूछे जाते हैं। तो बोला यह गया कि यहाँ पर ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी बोला गया ऑल ऑफ द अबव. सही आंसर क्या है अगर आप लोगों के हिसाब से पूछे ए बी सी एफ डी, तो इसका अटेम्प्ट आप लोग आंसर कीजिए, तब तक मैं दूसरा क्वेश्चन आप लोगों को बताता हूँ और फिर आंसर बताऊंगा। ओके, बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन है और बिल्कुल क्वेश्चन जो है आप लोगों के UPSC पैटर्न पर यहाँ पर बनाया गया है, अगर आप लोग ध्यान से देखोगे। अब की बार UPSC ने ऐसे ही क्वेश्चन आप लोगों से पूछे थे कि only one statement, only two statement, only three statement या फिर नन ऑफ द अबोव। तो एलिमिनेशन वाला चक्कर आप लोग यहाँ पर थोड़ा सा साइड में रख देते हैं, तो यहाँ पर इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। बोला गया यूरोपियन यूनियन के बारे में, ये बोला गया यूरोपियन यूनियन जो है, जो यहाँ पर ये संघ है, 27 मेंबर आप लोगों को देखने को मिलेंगे, जो कि कॉमन गवर्नेंस, इकोनॉमिक, सोशल और सिक्योरिटी पॉलिसी रखते हैं। पहली स्टेटमेंट में ये बोला गया है। तो सुनने में तो ठीक लग रहा है ये वाला स्टेटमेंट और करेक्ट ही पूछा गया है, यानी कि एक स्टेटमेंट तो सही हो गई। बोला गया कि इट कैन, बोला गया कि it came into force after the signing of Maastricht जो ट्रीटी है 28 कंट्रीज के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर 28 कंट्रीज के द्वारा साइन की गई। फोकस देकर मैंने बोला था आप लोगों की 28 कंट्री के द्वारा साइन की गई है। दूसरी स्टेटमेंट भी सुनने में अच्छी लग रही है, ठीक लग रही है, ठीक है। तीसरे बोला गया 19 of these country not use euro as official currency. अब यहां पर आप लोग रुक जाओगे, अगर मैंने बोला था 19 of country use euro as official currency, not नहीं था उसके अंदर, याद होगा आप लोगों को। तो ये क्या हो गया, ये स्टेटमेंट गलत हो गई। तो आंसर क्या हो गया, ओनली टू स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट है। तो ऐसे क्वेश्चन UPSC अक्सर आप लोगों से पूछता है, अगर ढंग से अटेम्प्ट करके चलोगे तो कभी आप लोगों को क्वेश्चन छूटने नहीं दूंगा यार, बस आप लोगों को थोड़ा सा फोकस देकर चीजों को चलना है, ठीक है। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन था उसके बारे में अगर बात करें, पोर्चुगल, स्पेन और यहाँ पर फ्रांस, फ्रांस, पोर्चुगल, स्पेन, यहाँ पर कौन सा इसके साथ में बॉर्डर टच करता है, किसके साथ में, मेडिटेरेनियन सी के साथ में। तो ये मेडिटेरेनियन सी का एरिया नॉर्मली आप लोग यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं फ्रांस हो गया, स्पेन हो गया, इटली हो गया, तो ये कंट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी। पर लेकिन यहाँ पर कौन कौन सी का नाम दे रखा है, यहाँ पर नाम दे रखा है फ्रांस का और स्पेन का, पोर्चुगल का तो दे नहीं रखा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो गया, आंसर यहाँ पर बी हो गया। पोर्चुगल जो है वो मेडिटेरेनियन के अंदर आता ही नहीं है। तो इस तरीके से मैप बेस्ड क्वेश्चन भी आप लोगों यहाँ पर एक बड़ा ही प्यारा सा निकल गया। तो ऐसे टॉपिक को तैयार करो कि कोई भी कंफ्यूजन ना हो और एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछे जाए तो फिर यहाँ पर क्वेश्चन को फोड़ कराओ, ठीक है। पर लेकिन ये तभी कर पाओगे जब आप लोग थोड़ा सा उसका रिवीजन भी कर लोगे। इसलिए बोलता हूँ कि पीडीएफ जाकर डाउनलोड कर लिया करो, टेलीग्राम पर सारी पीडीएफ प्रोवाइड करा देता हूँ, अच्छे से आप लोग इनको एंजॉय कर पाओगे अगर रिवीजन भी आप लोग करते हुए साथ में चलोगे तो। आई होप कि आप लोगों के माइंड में इसको लेकर क्लैरिटी आई होगी। फीडबैक जरूर दिया करो यार, एक सेकंड लगता है लाइक या डिसलाइक कर कर वीडियो को आप लोग बता सकते हो कि हाँ कैसे टॉपिक आप लोगों को लगता है, ठीक है। तो एक कंप्लीट आर्टिकल था विद बेसिक स्टेटिक इन्फॉर्मेशन, एक ऑर्गेनाइजेशन भी कवर हो गई, क्वेश्चन भी कवर हो गए और इसी के साथ में आप लोगों को प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी सेक्टर के बारे में पता चल गया। ओके, कुछ इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आप लोगों को यहाँ पर पता होना चाहिए और यहाँ से कई बार आप लोगों के क्वेश्चन भी बन जाते हैं। छोटे छोटे टॉपिक हैं पर लेकिन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। गवर्नेंस के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। सिंगल इंटीग्रेटेड पेंशनर पोर्टल की बात की जा रही है, यानी कि हमारी कंट्री में ministry of personnel and public grievance जो है उसके द्वारा यहाँ पर किसके साथ है ये यहाँ पर कोलेबरेट किया गया था, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया।
तो अगर आप लोग एसबीआई की तैयारी कर रहे हो पीओ वगैरह की, तो डायरेक्ट पूछ लेंगे कि यहाँ पर एसबीआई जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने किसके साथ में कोलेबरेट किया गया है कि सिंगल इंटीग्रेटेड पेंशन पोर्टल बनाया जा सके, तो ministry of personnel and public grievance के अंदर में किया है। तो यहाँ पर इसके मिनिस्टर कौन है ये आप लोगों को बताना है, देखता हूँ कौन बताता है। ईज ऑफ लिविंग के बारे में बात की जा रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉय हैं उनको प्रॉपर सिस्टमेटिक में पेंशन मिल सके। और यहाँ पर 16 जो पेंशन जो अब तक बैंक थे लगभग 16 थे जो यहाँ पर पेंशन डिस्ट्रीब्यूट करते थे, तो उसी को भी यहाँ पर थोड़ा सा साइड में करने की बात की जा रही है। तो यहाँ पर भविष्य करके पोर्टल डेवलप किया जा रहा है इनको ट्रैक करने के लिए, ठीक है। तो ये याद रखिएगा आप लोगों को यहाँ पर, इसके चलते आप लोग यहाँ पर समझ पाएंगे। और मैंने आप लोगों से डिस्कस भी किया था यहाँ पर जो पर्टिकुलर ये मर्सर करके जो यहाँ पर इंस्टीट्यूट था, इसने यहाँ पर एक पर्टिकुलर इंडेक्स भी प्रस्तुत किया था जिसमें हमारी कंट्री की रैंक 44 कंट्री में 41वें नंबर पर थी, ठीक है। ये याद होगा आप लोगों को, मैंने ये पेंशन की जो रैंकिंग आप लोगों से डिस्कस की थी लगभग एक दो दिन पहले। तो ये सारी चीज़ें भी आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। कुछ चीज़ें मैंने की है आराम आराम से, मैंने बोला था ऐसे चीज़ें चेंज करूंगा। कुछ कुछ मैंने यहाँ पर हिंदी में भी डाल दिया है, जो हिंदी भाषी हैं, अगर आप लोगों को लगता है कि यहाँ पर इससे आप लोगों को देख रहा है तो कुछ कुछ चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर भी दिखती देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो इनको भी आप लोग एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर हल्का हल्का सा पीपीटी जब आप लोग डाउनलोड करेंगे तो आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। एक बात बोल दूं यार मैं, देखो इतना टाइम ज़्यादा नहीं लग पाता है, ठीक है। इसकी वजह से मैं ये नहीं बोल रहा कि मैं रेगुलरली दूंगा, हाँ पर हाँ एक बार स्टार्ट कर दूंगा तो फिर कोशिश करूंगा कि चीज़ें मेंटेन रख पाऊँ, ठीक है। क्योंकि कई बार टाइम नहीं मिल पाता है, तो फिर जल्दी अगर रहती है, कहीं जाना पड़ गया, कुछ और इशू हो गया तो फिर इशू बन जाता है। पर लेकिन चीज़ें अगर एक बार सेट करनी पड़ेंगी तो यार देखिए फिर क्या होता है ना, एक पर्टिकुलर पर्सन अगर कोई बैठ के करे अलग से तो फिर समझ में आता है, क्योंकि मेरा सारा टाइम इतना ज़्यादा ऑक्यूपाई रहता है कि अलग से अगर ये फिर चीज़ें करने बैठूँ तो फिर मुझे मतलब अलग से टाइम निकालना पड़ेगा और उसके लिए कुछ ना कुछ चीज़ें मैनेज करनी पड़ेंगी। तो देखते हैं उसको कब तक कर पाता हूँ, पर हाँ जल्दी ही आप लोगों को ये चीज़ें आप लोगों को चेंज होती हुई नजर आएंगी, ठीक है। जितना कर सकता हूँ उतना तो जरूर करूंगा यार, ठीक है, टेंशन मत लिया करो, पर लेकिन कोशिश करो कि थोड़ा इंग्लिश भी समझो अच्छे से, ठीक है, क्योंकि बोलता तो हिंदी में हूँ ना। आधार के बारे में बात की जा रही है तो ग्रीवेंस रिड्रेसल इंडेक्स के बारे में बात की जा रही है, तो यूआईडीआई के द्वारा यहाँ पर ग्रीवेंस रिड्रेसल जो इंडेक्स है उसका सेकंड कंसल्टेटिव जो मंथ है उसके बारे में बात की जा रही है कि जो भी प्रॉब्लम होती है उनको कैसे डिस्कस किया जाए। तो यहाँ पर ये आधार प्रोविजन के तहत 2016 में इसको ये बेसिकली इंप्लीमेंट किया गया। एडमिनिस्ट्रेशन जो है basically ministry of electronics and information technology आती है यहाँ पर, जो पब्लिश करती है department of administrative reform and public grievance every month, जिससे पता चलता रहे कि हाँ क्या क्या चीजें चल रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट और जो ऑटोनोमस बॉडीज हैं उनकी रैंक लाई जाती है कि वो अपने अपनी जो एरिया में जो जो दिक्कतें आ रही हैं क्या उनका सोल्यूशन निकाल पा रहे हैं या फिर नहीं निकाल पा रहे हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, एक तरीके से जनता के साथ में कनेक्टिविटी की बात यहाँ पर की जाती है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज बोल सकते हैं।
गवर्नेंस के बारे में बात करें तो National Highway Authority of India के द्वारा एक अच्छा काम किया जा रहा है। इसके द्वारा यहाँ पर एक नया सर्कुलर जो कि यहाँ पर ऑफिशियल है उनको लायबल ठहराया जाएगा अगर कल को किसी की डेथ होती है, एक्सीडेंट होता है। पुराने टाइम पे एक वो हुआ करता था एक पर्टिकुलर बेसिकली अगर किसी एरिया में कोई ऐसा नहीं कोई ऑफिसर्स है वो वहाँ पर ड्यूटी कर रहा है, कोई नेता है वहाँ का उस पर्टिकुलर एरिया में और वहाँ पर किसी ने चोरी कर ली तो वहाँ का डीएम नपेगा, वहाँ पर जो आईपीएस ऑफिसर नपेगा और उस एरिया का सोचो कि जो भी वहाँ पर एमएलए है और जो भी एमपी है उनको नाप दिया जाए, यानी कि तुम्हारे एरिया में चोरी क्यों हो रही है, तुम्हारे एरिया में एजुकेशन कम क्यों है, तुम्हारे एरिया में चीज़ें कम क्यों है। सोचो अगर इन लोगों को पकड़ लिया जाए तो क्या उस एरिया में कोई दिक्कत होगी? तो कभी दिक्कत नहीं होने वाली है। सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि यहाँ पर उनको नहीं पकड़ा जाता है जिनको रेस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, वो अपने आप को रेस्पॉन्सिबिलिटी के दायरे में लाते ही नहीं है, जिसकी वजह से इशू निकल कर आता है। अगर वो रेस्पॉन्सिबल अपने आप को माने इस चीज़ के लिए और वो रेस्पॉन्सिबिलिटी लेने लगे तो सारी प्रॉब्लम के सोल्यूशन आप लोगों को निकलते हुए नजर आएंगे। तो ये आप लोग समझ सकते हैं। तो यहाँ पर ये इसके लिए रेस्पॉन्सिबल ठहरा रहा है, इंजीनियर पुअर रोड बना रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो जैसे जैसे मनीष जी ने वो जो एक तरीके से जो मीडिया से रिलेटेड पर्सन है वो बताते हैं, ये देखिए हमारे बिहार के होनहार इंजीनियर, ठीक है <laughs> वो बड़े सही सही चीज़ें लेकर आते हैं। उससे ये रहता है कि मतलब लोगों के सामने क्या क्या दिक्कतें हैं वो रख रहे हैं उसको उठा उठा कर, ठीक है, तो वो समझ पाते हैं। तो ऐसे ऐसे लोग जो हैं वो खासकर सामने आ रहे हैं निकल कर, तो अप्रिशिएट किया करो कि इस तरीके से लोग काम कर रहे हैं, ओके। तो यहाँ पर ये एक्ट है हमारी कंट्री में, इसके बारे में थोड़ा सा एक ऑर्गेनाइजेशन आप लोगों की कवर हो जाएगी। National Highway Authority of India हमारे देश में 1988 में सेटअप की गई थी कि हमारे देश के हाईवे बनाए जाएंगे और Ministry of Road Transport and Highway के अंदर आती है। सबसे पहले जो चेयरमैन थे वो थे योगेंद्र नारायण, जो कि फर्स्ट चेयरमैन थे 1988 में, और हेडक्वार्टर जो था वो न्यू दिल्ली का आप लोगों को देखने को मिला। और मोटो बड़ा शानदार है इसका, नोट बिल्ड, एक तरीके से not just road building a nation, यानी कि देश नहीं बना रहे हैं, वो रोड नहीं बना रहे हैं, देश बना रहे हैं। और इसरो के साथ में मिलकर एमओयू भी साइन किया गया ताकि मैप किया जा सके हाईवे को। तो ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है, अगर कोई पूछ ले आप लोगों से तो एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में स्टेटमेंट देकर क्वेश्चन आप लोगों से बन जाते हैं। तो माइंड में जितना क्लैरिटी रहेगी उतने अच्छे से आप लोग चीज़ों को समझ पाएंगे, ठीक है। तो बेसिक है, पता होना चाहिए। बाकी वन लाइनर टाइप के प्राइम मिनिस्टर modi साहब के द्वारा 5,860 करोड़ रुपए राजकोट गुजरात के अंदर में 1,100 हाउस का कंस्ट्रक्शन की बात यहाँ पर की जा रही है, ठीक है। लाइट हाउस और इसी के साथ में इंडियन अर्बन हाउसिंग कॉन्क्लेव की बात यहाँ पर की गई। तो जो गुजरात में सारी स्कीम्स आ रही हैं आप लोगों को पता है इलेक्शन है, तो उसकी वजह से यहाँ पर ये सारे प्रोजेक्ट आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो अगर कल को ऑप्शन में गुजरात रहता है और कोई ऐसा रिसेंटली प्रोजेक्ट है तो सोच लेना, अगर पता नहीं है कुछ भी तो गुजरात ऑप्शन में आप लोग लगा सकते हो, ठीक है। <laughs> इससे फायदा होता है करंट पढ़ने का। प्राइम मिनिस्टर जी के द्वारा यहाँ पर ले डाउन किया गया फाउंडेशन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट 3,580 करोड़ रुपए का, कहाँ पर? जूनागढ़ गुजरात के अंदर में। और फिर से यहाँ पर गुजरात के अंदर में मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस, ठीक है।
ये सारी चीज़ें गुजरात की हैं तो गुजरात वासियों के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, बाकी US जो है उसके द्वारा यहाँ पर अभी यहाँ पर लगभग 4 मिलियन की यहाँ पर, ठीक है, INDIA के जो भी यहाँ पर जो हमारी देश के ना जो भी एक एंटीक पीस होते हैं वो बेचे जाते हैं लेकर, तो 307 के करीब यहाँ पर जो हमारे देश से गए हैं तो उनको वापस दे रहा है। तो हमारे लिए काफ़ी बड़ी बात है। यहाँ पर हमारे देश में बहुत सारे इतने चोर, इतने चोरटे आदमी हैं, पता नहीं क्या क्या चोर कर कर ले जाते हैं, चोरी कर कर कहाँ कहाँ बेच देते हैं, तो ये काफ़ी खतरनाक चीज़ है। मल्लिका अर्जुन खड़गे साहब जो हैं वो कांग्रेस के नए प्रेसिडेंट बन गए और पहली बार ऐसा देखने को मिल रहा है जब से देश आज़ाद हुआ यहाँ पर कि यहाँ पर गांधी परिवार के अलावा कोई और बना है, और इनके द्वारा शशि थरूर साहब को हराया गया। आप लोगों के लिए ये तो क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, हालांकि पूछा भी जा सकता है क्योंकि ये काफ़ी बड़ी चीज़ हुई है देश के अंदर, क्योंकि कांग्रेस सब एक काफ़ी पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है। आप लोग ये बताना है उसके कांग्रेस के 4 स्टार्टिंग के प्रेसिडेंट कौन थे जब कांग्रेस का गठन किया गया था 1885 में, ठीक है, वो देखना जाकर बहुत इंपॉर्टेंट है और वहां से क्वेश्चन आप लोग ये बनते हैं। संजय जो यहाँ पर संजय मल्होत्रा अपॉइंट किए गए हैं न्यू, न्यू रिवेन्यू सेक्रेटरी, तो ये भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है, तो इसके बारे में थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक है। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर कुछ वीडियो दिखाऊंगा जो कि आप लोग समझना है। यहाँ पर अभी आप लोगों को पता है प्राइम मिनिस्टर modi साहब के द्वारा इनोग्रेट किया गया था यहाँ पर महात्मा मंदिर कन्वेंशन एग्जीबिशन सेंटर इन गांधीनगर, और इसी के साथ में आप लोगों को देखने को मिल रहा है डिफेंस एक्सपो, ठीक है। तो इससे रिलेटेड कई सारी चीजें हैं, एक बच्चे के द्वारा यहाँ पर ये शेयर भी की गई थी, तो मुझे लगा आप लोगों को दिखा दीजिए, तो इनको आप लोग यहाँ पर देखेगा। कुछ इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पर चीजें देखने को मिलेगी। ये देख सकते हैं एक शानदार तरीके से यहाँ पर परफॉर्मेंस है। आप लोग इसको देखोगे तो आप लोग समझोगे कि कैसे यहाँ पर एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं, तब जाकर हमको इतनी शानदार सिक्योरिटी मिल पाती है, ठीक है। किस किसने ये चीज़ें देखी हैं बताना जरूर। ये एक बहुत ही शानदार तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा, मतलब रोंगटे खड़े हो जाते हैं। कोई ऐसा है जो लाइव देख रहा है यहाँ पर ये सारी चीज़ें, हम बताना जरूर, शेयर किया करो यार, कहीं पर भी कोई भी ऐसी चीज़ें रहती हैं। ये देखो ये सारे एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं, कल को कोई ऐसा ब्लास्ट हो जाए, कल को कोई ऐसी चीज़ हो जाए तो उसको कैसे लीड करना है, कैसे टैकल करना है सिक्योरिटी फोर्सेज के द्वारा, ठीक है। तो ये ऐसी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर देखेगा, ये भी काफ़ी एक तरीके से एक खतरनाक वेंचर लगा जब इसको देखा पूरा। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, सारी चीज़ें होती हैं कि हम लोग कैसे चीज़ों को डील कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आती है तो उसके लिए तैयार रहने की यहाँ पर एक तरीके से ट्रेनिंग दी जाती है, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। तो ये देखो, देखो इस तरीके से कल को किसी को बचाना है पानी के अंदर में से कुछ ऐसी चीज़ें हैं, ठीक है, कोई हरकतें हो गई, कोई साइक्लोन में कहीं पर फंस गया या फिर कहीं बाढ़ वगैरह आ गई या कोई भी ऐसा कोई इंसिडेंट कोई इवेंट देखने को मिल जाए तो उसके लिए तैयार करने की कोशिश यहाँ पर की जाती है, ठीक है। तो ये आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ये वास्तव में सोचो आप लोग, अगर आप लोग यहाँ पर ये करतब करो तो कितनी बड़ी बात हो। तो ये आसानी नहीं है, हम लोग देखते हैं मूवीज़ में बैठ के आराम से, हमको लगता है हाँ सारी चीज़ें कंफर्टेबल आराम से बैठे हुए रजाई में गद्दों में चल रही हैं चीज़ें, पर लेकिन ग्राउंड पर उतरकर काम करना पड़ता है तब समझ में आता है, ठीक है। तो ये कुछ बातें याद रखिएगा। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पर ये बात की जा रही है एच टी टी फोर्टीन के बारे में, इंडिजिनसली ट्रेन एयरक्राफ्ट डिजाइन यहाँ पर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा। ये काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे प्रेजेंट टाइम पर। हम लोग अपनी चीज़ें बना रहे हैं, अपने हिसाब से चीज़ों को एंजॉय कर रहे हैं, किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, ठीक है।
यहाँ पर फाउंडेशन रखा गया, यहाँ पर किसका, ये है बेसिकली दिशा, ये एयरफील्ड है गुजरात के अंदर में, इसका फाउंडेशन आप लोगों को देखने को मिल रहा है। इंडिया अफ्रीका ये डिफेंस डायलॉग ये भी देखने को मिला डिफेंस एक्सपो की साइड में, इसके ऊपर भी डिटेल में एक आर्टिकल डिस्कस करूंगा ताकि चीजों को अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाओ। प्राइम मिनिस्टर modi जी के द्वारा फोर्थ जो यहाँ पर पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट यहाँ पर इशू की गई 101 डिफेंस थीम्स की आइटम्स की। अपने ही देश में कोशिश कर रहे हैं अपनी ही चीजें खरीदें, अपने आप ही बनाएं, अपने आप ही बेचें, तो उसके ऊपर फोकस रखने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। Fourteen edition world space congress का आप लोगों को देखने को मिला है यहाँ पर, स्पाइस कांग्रेस का, कहां पर, मुंबई के अंदर में ये सॉरी देखने को मिलेगा, ठीक है, फरवरी 2023 में, तो चौदहवां संस्करण होगा। तो अभी यहाँ पर ये अनाउंस किया गया और वर्ल्ड लेवल का है, तो स्टार लगा लेना, क्वेश्चन बनने के चांसेस बन जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर CCI competition commission of India के द्वारा फाइन लगा दिया गया लगभग तीन सौ बानवे करोड़ रुपए का, किसके ऊपर, जैसे कि मेक माई ट्रिप हो गया, गो बेबो हो गया, योयो हो गया। अनफेयर बिजनेस प्रैक्टिस चल रही है इनकी। अनफेयर मतलब एक तरीके से अपने आप को एडवांटेज देने की कोशिश की जाती है, मार्केट से कंपटीशन को कट करके एक तरीके से साइड में रखने की कोशिश की जाती है। तो तब यहाँ पर कंपटीशन कमीशन आता है कि भाई साहब हम भी हैं यहाँ पर, हमको भी याद रख लो और ना हम तुमको सुधार देंगे। तो ये चीज़ें हैं। सीसीआई जो है यहाँ पर उसके द्वारा इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के साथ में यहाँ पर मिलकर लॉन्च किया गया है वायु अमृत। ये आप लोग याद रखिएगा पंजाब के अंदर में स्टबल बर्निंग को रोकने के लिए। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि बहुत ज्यादा न्यूज में रहेगा अभी, जैसे जैसे आगे बढ़ोगे स्टबल बर्निंग के बारे में, जो घास फूस जलाया जाता है उसके बारे में बातें कर रहा हूँ, ठीक है। वर्ल्ड लेवल की न्यूज़ है यहाँ पर, डायरेक्ट कई बार आप लोगों से क्वेश्चन बनते हैं तो कुछ कुछ बातें यहाँ पर समझ लेते हैं ताकि आप लोग चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सको। यूरोपियन यूनियन पार्लियामेंट के द्वारा यहाँ पर यह है, यह है बेसिकली एक पर्टिकुलर प्राइस जो कि आप लोगों से पूछा जाता है, तो इस तरीके के प्राइस के बारे में याद रखिएगा। और खासकर जब ऐसे इंसान को दिया जाए जो कि न्यूज़ में है बहुत ज़्यादा है तो और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। कौन है ये? ये है यूक्रेन के लोग। तो इनको सिखाओ प्राइज यहाँ पर दिया गया है बेसिकली। ये किसके द्वारा दिया गया है? यूरोपियन पार्लियामेंट के द्वारा ये अवार्ड दिया गया है लोगों के लिए। क्यों? क्योंकि लोग जो है रसिया के जो इन्वेजन है, लड़ाई है, उसके सामने टिके हुए हैं, रेजिस्ट कर रहे हैं, बड़ी बात है अपने आप में, ठीक है। ग्लोबल स्टील जो है वो काफी ज्यादा डाउनग्रेड हो गया, ड्रॉप हो गया 2.3% 2022 में, वर्ल्ड स्टील के द्वारा रिपोर्ट दी गई है। पुतिन के द्वारा डिक्लेयर किया गया मार्शल लॉ। चार जो ऐसे एरिया हैं जो पुतिन के द्वारा छीने गए थे यूक्रेन से, वहां पर मार्शल लॉ लगा दिया गया। बताना वो चार एरिया के नाम लिखना कमेंट बॉक्स में जरूर, ठीक है। इंडिया और US की कांग्रेस जो है वो 450 मिलियन के एफ सिक्सटीन पैकेज जो है पाकिस्तान को लेकर, उसके बारे में आप लोगों को पता है यहाँ पर ये डिस्कस चला था। इंडिया यहाँ पर एक तरीके से गुस्से में था, पर इन्होंने अप्रूव कर दिया है, तो ये हमारे बिल्कुल अपोजिट में जाकर खड़े हो गए हैं प्रेजेंट टाइम पर अगर आप लोग देखोगे, ठीक है। चलिए जो भी है, बाकी स्वीडन के नए लीडर, नए प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं, जिनका नाम जिनका नाम आप लोगों को यहाँ पर उल्फ क्रिस्टेंसन आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। ये पिक्चर है यहाँ पर, कई बार कई नए लीडर बनते हैं तो उनके बारे में आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ओके।
ये कुछ क्वेश्चन है। मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी जो बेसिकली उसके बारे में बात की जा रही है, कौन सी कंट्री में सबसे ज्यादा गरीब आदमी है, ये आप लोगों से पूछा था मैंने, अब बताया भी था डिटेल में, अब आप लोगों को याद होगा। और यार कम्युनिटी टैग में जब क्वेश्चन पोस्ट करता हूँ, पढ़ाने के बाद भी उसका गलत आंसर दे देते हो यार, कुछ तो शर्म किया करो <laughs> इतना तो मत करो, कम से कम पढ़ाया नहीं है उसका गलत आंसर दे रहे हो, समझ में आ रहा है, ऐसा मत करो यार, दुख होता है अंदर से, दिल दुखता है, ठीक है। <laughs> प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना, ठीक है, ये अभी लॉन्च की गई कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा, ये बताना आप लोगों को, ministry of home, ministry of chemical, ministry of science, ministry of MSME, ठीक है। पहले में ऑप्शन क्या थे, कोंगो, नाइजीरिया, इंडिया और इंडोनेशिया, उसका आंसर देना है। नेक्स्ट यहाँ पर बोला जा रहा है कि what is the rank of India freedom house internet freedom, ठीक है, ये मैंने आप फ्रीडम इंडेक्स ये मैंने डिस्कस किया था आप लोगों से, 24, 51, 78, 91, ठीक है। इसी के साथ में what is the theme of international day for poverty eradication, गरीबी मिटाना, dignity for all in practice, leaving none behind, यानी किसी को पीछे नहीं छोड़ना, sustainable development goal first, poverty eradication of poverty first, सही आंसर क्या है बताना। सी सेट का क्वेश्चन है, वीडियो को पोस्ट करना, स्टेटमेंट पढ़ना, आंसर देना इसको आराम से, और फिर उसके बाद में आंसर बताता हूँ, ठीक है। आज का जो मैं बेस्ट क्वेश्चन है ये तुंगभद्रा रिवर, तो तुंगभद्रा रिवर आप लोगों को यहाँ पर ही देखने को मिल रही है, एग्जैक्ट लोकेशन आप लोगों के सामने है। और अगर आप लोग इसके बारे में जाकर देखोगे तो आप लोगों को पता चलेगा तुंगभद्रा रिवर के ऊपर ऑलरेडी UPSC क्वेश्चन पूछ चुकी है, ठीक है। तो आप लोगों का भी टारगेट है तुंगभद्रा रिवर के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड करा दी है, आप लोग जाकर थोड़ा सा इसके बारे में स्टडी करना। ये बेसिकली तेलंगाना आंध्र प्रदेश से आप लोगों को होती है, यहाँ पर आप लोगों ना बहती हुई कुछ कुछ यहाँ पर आप लोगों को इसकी चीज़ें जो है वो नजर आएंगी। मतलब तीन राज्य आप लोगों को याद रखने हैं, कर्नाटक तो दिख ही रहा है, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश आप लोगों को यहाँ पर कनेक्ट आएगा इसके साथ में, ठीक है। सोर्स क्या है यहाँ पर, वो है बेसिकली कोडली, ठीक है, तो वहां से निकल कर चलती है पर्टिकुलर ये रिवर जो होती है, और फिर आप लोगों को यहाँ पर ये इसकी लोकेशन आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो कुछ कुछ बातें हैं जो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, मतलब ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से कई बार पूछ ले आते हैं, तो हल्का सा कम से कम आप लोग आइडिया जरूर रखिएगा इसके बारे में, ओके। बाकी जो क्वेश्चन पूछे गए उनके आंसर देखते हैं और फिर वोकेबलरी देखेंगे। इसका आंसर है सी, इंडिया में सबसे ज्यादा गरीब है आज के देश में, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन भी इतनी ज्यादा है, तो शर्म वाली बात नहीं होनी चाहिए, इसके ऊपर काम करना है, इसको मिटाने के लिए कुछ कमी है तो उसको दूर करना है, उसके ऊपर शर्माना नहीं है, ठीक है। तो ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा। यहाँ पर ministry of chemical and fertiliser है जो कि उर्वरक के बारे में बात करती है, ये याद रखिएगा। हमारी रैंक के बारे में बात करें तो रैंक है 51, यानी कि हाफ सेंचुरी हम लोगों ने मार दी। अभी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो बने हैं कौन से नंबर के बने हैं बताइए जरा, हाफ सेंचुरी लगी उनके भी। <laughs> यहाँ पर थीम क्या थी मैंने डिस्कस की थी आप लोगों से बड़े ही डिटेल में, तो यहाँ पर किसी को पीछे नहीं छोड़ना है, ठीक है, डिग्निटी वाली लाइफ होनी चाहिए यहाँ पर, ऑल इन प्रैक्टिस, ये आप लोगों को देखने को मिला, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। और यहाँ पर जो क्वेश्चन है इसका आंसर आप लोगों को सी देखने को मिलेगा, इसको अटेम्प्ट करिएगा अच्छे से। बाकी यहाँ पर ये था, अभी हम लोग देखेंगे यहाँ पर वोकेबलरी। पांच नए शब्द आप लोगों की डिक्शनरी में ऐड करने जा रहा हूं, पांचों के पांचों को अच्छे से आप लोगों को देखना है और इनके ऊपर आप लोगों को सेंटेंस फॉर्म करने हैं, तभी आप लोग चीजों को अच्छे से अंडरस्टैंड भी कर पाओगे।
पहला शब्द है यहाँ पर एग्जैजरेट। SSC UPSC के आंसर आंसर राइटिंग में, बैंकिंग, NDA, CDS में एंटोनिम, सिनोनिम्स पता नहीं कहाँ कहाँ यूज कर सकते हो, ठीक है। और स्पीकिंग में भी अच्छी वोकेबलरी होगी तो अच्छे से बोल पाओगे। एग्जैजरेट होता है चीज़ों को खराब करना, ठीक है, एक तरीके से वर्स कर देना, एक तरीके से ना कहीं पर लड़ाई हो रही है तो और ज़्यादा एग्जैजरेट कर देना, सामने वाला चिल्ला रहा है तुम डबल तरीके से चिल्लाओ, इससे क्या होगा, इससे कभी चीज़ें सुधरने वाली नहीं है, इससे चीज़ें जो है वो और ज़्यादा खराब होने वाली हैं। तो इसलिए कहते हैं कि जब सामने वाला कोई चिल्लाए तो कम से कम आप लोगों को चुप हो जाना चाहिए। एक आदमी चुप हो जाएगा तो चीज़ें थोड़ी सुधर सकती हैं, पर सामने वाला चिल्ला रहा है तुम उससे डबल एनर्जी में चिल्ला रहे हो, तो इसका मतलब यह है कि अब जो है और ज़्यादा चीज़ें खराब होने वाली हैं। तो ये चीज़ें आप लोग ध्यान रखिएगा, ओके। एक वर्ड सुना है उड़, उजड़ा चमन, यानी कि एक तरह चीजें उड़ चुकी हैं यहाँ पर, उजड़ चुकी हैं सारी, उसके बारे में कि ये एरिया तो उड़, उजड़ा चमन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर इसको डेसोलेट बोलते हैं, यानी कि कोई अट्रैक्शन नहीं रहा है उसके लोग या फिर जो चीजें हैं उसकी तरफ को अट्रैक्ट नहीं हो रही है, तो एक तरह दुखी, एक तरह अंदर से सैडनेस की फीलिंग देते हैं यहाँ पर ये, ठीक है। तो इसको आप लोग बोल सकते हैं कि चीजों का उजड़ जाना। तो सेंटेंस जरूर फॉर्म करना जो भी आप लोग के दिमाग में आता है चीजों को सुनकर। जैसे ये लेक्चर आप लोग बड़े ध्यान से सुनते हैं तो ध्यान रखते हैं कई सारी चीज़ों को, तो उसको बोलते हैं कॉग्निजेंस, यानी कि एक तरीके से चीज़ों को नोटिस करना, मैं क्या क्या पढ़ा रहा हूँ, क्या क्या चीज़ें आप लोगों को, चीज़ अवेयर रहना आप लोगों का, ठीक है, और खुद भी अवेयर रहें और दूसरों को भी अवेयर करें। एक बच्चे के द्वारा बोला गया सर मैं डेली अपने पापा को लेक्चर शेयर करता था, स्टार्टिंग में वो देखते नहीं थे, अब उनको देखने की आदत पड़ गई है, ठीक है। तो आप लोग अपने फैमिली मेंबर को भी चीज़ें अवेयर करा सकते हो ताकि उनके साथ में फिर चीज़ें आप लोग डिस्कस कर सको। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं यार, आप लोग इनको करके देखो तो सही, आप लोगों को फायदा होने लगेगा। पर आप लोग जो है थोड़ा सा कंफर्ट जोन में रहते हो, निकलने की कोशिश ही नहीं करते, वो दिक्कत क्रिएट करता है। एक होता है किसी के साथ में कुछ ऐसा कर देना कि सामने वाला गुस्सा हो जाए, व्यंगात्मक नहीं कमेंट कर देना, और वो भी ऐसे कमेंट जो कि इरिटेट कर दें, तो इसको बोलते हैं बेसिकली डेराइसिव, ठीक है। तो मजाक उड़ा देना गलत तरीके से, थोड़ा सा सामने वाला इरिटेट हो जाए, चिढ़ जाए, मतलब एक तरीके से ए, सामने वाला ऐसे कि जिंदगी भर बोले ना, बस ऐसी बातें हो रही हैं। तो इसलिए शांत रहना, पोलाइट रहना, इसका अपोजिट शब्द हो जाएगा, ठीक है। तो कोशिश करो कि किसी के सामने ज़्यादा इरिटेट मत करो सामने वाले को, और ना ही सामने वाले को इतनी पावर दो कि वो आपको इरिटेट कर सके, ओके। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है गस्सी, यानी कि सुंदरता, ब्यूटीफुल, कुछ ऐसी चीजें जो कि काफी ज्यादा अट्रैक्टिव भी लगे आप लोगों को, सुंदर लगे, इंप्रेसिव लगे, ठीक है। जैसे कई बार कई सारे आंसर आप लोग काफी ब्यूटीफुल तरीके से देते हो तो वो अच्छे लगते हैं, अच्छे से पार्टिसिपेट करते हो, तो वो वाली चीजें यहाँ पर होती हैं, ओके। तो ये चीजें आप लोग समझ सकते हो, तो इस तरीके से पार्टिसिपेट किया करो। जैसे आप लोग देखना बहुत बड़े ही शानदार तरीके से आंसर इनके द्वारा दिए गए, डिटेल में चीजें बताई गई जो जो भी मैंने पूछा है। तो आज के SLV कमांडो है आप लोगों के सामने, ओके। और यहाँ पर थेरेसा जो बेसिकली वो थेरेसा में नहीं, सॉरी लेस ट्रूज, तो कल यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिला, न्यूज़ में छाई रही, तो इनके द्वारा भी अपनी चीज़ें जो हैं वहाँ से कल्टी मार ली गई, बोल रही कि मेरे से ना हो पाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। कैसा लगा आज का डिस्कशन जरूर बताना, और again happy Dhanteras to all of you, और हैप्पी दीपावली यार, अच्छे से एंजॉय करना। और इसी तरीके से लाइफ को आप लोग एंजॉय करते रहना अच्छे से और आगे बढ़ते रहना, ठीक है। और इंस्टाग्राम पे मेरे साथ कनेक्ट होना, वहाँ पर पिक्चर भी शेयर की जाती है, एक पिक्चर और शेयर की है आप लोगों के लिए। तो आप लोग भी अच्छे से इसी तरीके से लाइफ एंजॉय करते रहिए और आगे बढ़िए, अपने आप को मोटिवेट रखिए, अपनी सेहत का ध्यान रखिए और अपने काम को फॉलो करिए अच्छे से डिसिप्लिन में, तभी आप लोग चीज़ों को अचीव कर पाओगे, वरना अपने ही साथ के लोगों से काफ़ी पीछे रह जाओगे। तो ऐसा नहीं करना है, अपने काम पे फोकस करना है। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूँ, तब तक के लिए बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद। और हाँ, जिनका सिलेक्शन होता है उनके नाम के आगे उनको कॉन्ग्रेट्स जरूर लिखा करो, ठीक है। ये आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, तभी आप लोगों लोग लिखेंगे, ओके।